Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Reincarnation of the strongest sword god. Chapter 1511 to 1520। मुझसे अकेले में बात करो, अथर्व की उलझन बढ़ती गई। उन्होंने कभी भी इटर्नल डेड से निजी बातचीत की उम्मीद नहीं की थी। पवित्र मंदिर एक सदाशयी सुपर गिल्ड था। यह ड्रैगन फीनिक्स मंडप की तुलना में पूरी तरह से अलग लीग में था, यहाँ तक कि सबसे पहले दर्जे का गिल्ड मिरेकल भी पवित्र मंदिर के खिलाफ खड़ा नहीं हो सका। यही कारण था कि फीनिक्स रेन पवित्र मंदिर और युद्ध भेड़ियों के साथ काम करना चाहता था। अगर उसने दो सुपर गिल्ड्स का सहयोग प्राप्त किया होता तो वह नौ ड्रैगन सम्राट और चमत्कार को आसानी से दबा सकती थी। यह सही है। मेरे गिल्ड लीडर को जीरो विंग में बहुत दिलचस्पी है, शांत मेलोडी ने सिर हिलाया। सच में क्वाइट मेलोडी भी उलझन में थी कि एटर्नल डेड अथर्व से बात क्यों करना चाहती है। फीनिक्स रेन ने भी अपने गिल्ड लीडर से इस तरह की प्रतिक्रिया नहीं ली थी क्योंकि वह आमतौर पर इस तरह की चर्चाओं के लिए वाइस टेम्पल मास्टर को भेजते थे। केवल ड्रैगन फिनिक्स पैवेलियन के ग्रेट पवेलियन मास्टर ही इटर्नल डेड के साथ व्यक्तिगत रूप से बात करने के योग्य हैं। ठीक है, वह मुझसे कब संपर्क करेगा? अथर्व राजी हो गया। उन्होंने यह मान लिया था कि पवित्र मंदिर प्रतियोगिता के बाद उनसे संपर्क करने के लिए इंतजार करेगा, लेकिन तथ्य यह है कि इटर्नल डेड अब पहुंच गए थे। यह एक अच्छी बात थी। आखिरकार थंडर द्वीप पर नियंत्रण करना आसान नहीं था। इतने सारे महाशक्तियों के अपने लिए द्वीप पर दावा करने के लिए संघर्ष करने के बावजूद उन्हें अतीत में इसके प्रबंधन को साझा करने के लिए मजबूर किया गया था। इस द्वीप में राक्षसों के कुल सत्रह डेरे थे। सभी सत्रह पर कब्जा करने के बाद एक गिल्ड थंडर द्वीप पर हावी हो सकता है। वर्तमान में विभिन्न महाशक्तियों को दो या तीन शिविरों का दावा करने का सौभाग्य प्राप्त होगा। अभी द्वीप पर एकाधिकार करने का प्रयास अवास्तविक था। जैसे ही अथर्व ने अपना सवाल पूछा, उसे एक फ्रेंड रिक्वेस्ट मिली। यह और कोई नहीं बल्कि इटर्नल डेड था। कितना तेज! अथर्व ने तुरंत सहमत पर क्लिक किया। गॉड्स डोमेन में खिलाड़ी एक दूसरे को तब तक सीधे कॉल नहीं कर सकते थे जब तक कि वे एक दूसरे को मित्र के रूप में नहीं जोड़ते। अधिक से अधिक खिलाड़ी संदेश भेज सकते थे। हालांकि खेल के अधिकांश खिलाड़ी आमतौर पर बाहर से आने वाले संदेशों को अवरुद्ध कर देते हैं, केवल दोस्तों से संदेश स्वीकार करते हैं। गिल्ड लीडर अनंत, मैं इस अप्रत्याशित कॉल के लिए क्या एहसानमंद हूं? अथर्व ने स्क्रीन पर कुछ कठोर अधेड़ उम्र के आदमी को मुस्कुराते हुए पूछा। अथर्व के पिछले जीवन के दौरान इटर्नल डेड ने गॉड्स डोमेन में अपने दस वर्षों के दौरान कई उपलब्धि हासिल की थी। खेल की शुरुआत में पवित्र मंदिर की नौसेना को विकसित करने पर ध्यान केंद्रित करने का उनका निर्णय उनकी प्रमुख उपलब्धियों में से एक था। इसने पवित्र मंदिर को अन्य महाशक्तियों पर भारी लाभ दिया था, जो गॉड्स डोमेन की शीर्ष रैंक वाली नौसेनाओं में से एक बन गई थी। उदाहरण के लिए वर्तमान थंडर आइलैंड प्रतियोगिता को लें। इस प्रतियोगिता के दौरान पवित्र मंदिर ने प्रतियोगिता में सबसे बड़ी टीम बनाते हुए सात सौ दस खिलाड़ियों को भेजा था। शुरुआत से ही पवित्र मंदिर ने अपनी सेना को दो मोर्चों पर लड़ने के लिए विभाजित कर दिया था। किसी ने भी गिल्ड को भड़काने की हिम्मत नहीं की।
जबकि अन्य महाशक्तियों ने अपने दूसरे राक्षस पड़ाव पर हमला करना शुरू ही किया था, पवित्र मंदिर अपने तीसरे स्थान पर जाने के लिए लगभग तैयार था। एल्डर ये अथर्व, मैंने जीरो विंग की लड़ाई देखी है और मैं गिल्ड से प्रभावित हूँ। इस तथ्य को शामिल करते हुए कि जीरो विंग के पास एक सेलबोट है, बैटल वॉल्फ्स गिल्ड लीडर और मैं इस बात पर सहमत हुए हैं कि आप एक साझेदारी के लिए बातचीत करने के योग्य हैं। हमें हमने यह भी फैसला किया है कि अगर आप सहमत हैं तो थंडर आइलैंड के मुनाफे का 20 परसेंट जीरो विंग देंगे। जैसा कि इटर्नल डेड ने कहा, उसका चेहरा अभिव्यक्तिहीन बना हुआ था। उसने खुशी या दुख का संकेत प्रकट नहीं किया। जीरो विंग की तारीफ करते हुए उस आदमी की आवाज भी तटस्थ थी, फिर भी उसके शब्द किसी भी श्रोता के मन में घर कर गए। यहां तक कि अथर्व भी इटर्नल डेड के शाही आभामंडल की प्रशंसा किए बिना नहीं रह सका जब वह व्यक्ति बोला। यह कोई आश्चर्य नहीं था कि पवित्र मंदिर का प्रबंधन इतना एकीकृत क्यों था। गिल्ड का कोई भी ऊपरी सोपानक इटर्नल डेड के नेतृत्व से असंतुष्ट नहीं था। क्या मैं मान सकता हूं कि guild leader eternal dead zero wing और फीनिक्स रेन के लिए थंडर आइलैंड के मुनाफे का 40 परसेंट कब्जा करने के लिए सहमत हो गया है? अथर्व ने मुस्कुराते हुए कहा। थंडर आइलैंड भविष्य में नौसेना के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। मुझे यकीन है कि आप इसके बारे में जानते हैं। हालांकि फीनिक्स रेन में क्षमता है, उसने एक भागीदार के रूप में खड़े होने के लिए पर्याप्त नहीं दिखाया है। इस बीच अगर जीरो विंग के पास 20 हैं मुनाफे का परसेंट, मुझे संदेह है कि आपके गिल्ड को गॉड्स डोमेन के समुद्र में अधिपति बनने में बहुत समय लगेगा, इटर्नल डेड ने धीरे से जवाब दिया और उसने अपना सिर हिलाया। तो गिल्ड लीडर इटर्नल, क्या आप यह सुझाव दे रहे हैं कि केवल हमारे तीन गिल्ड ही सहयोग करेंगे? अथर्व ने भौहें चढ़ाते हुए पूछा। अगर जीरो विंग फीनिक्स रेन के साथ अपने 20 परसेंट को विभाजित करना चाहता है तो पवित्र मंदिर और बैटल वुल्फ्स गठबंधन में उसकी भागीदारी से इनकार नहीं करेंगे, इटर्नल डेड ने हंसते हुए कहा। अच्छा ऐसा है, अथर्व को होश आया। उस सारी बातचीत के बाद पवित्र मंदिर और युद्ध भेड़ियों का अभी भी अतिरिक्त लाभ के साथ भाग लेने का कोई इरादा नहीं था। अथर्व ने हंसते हुए कहा, चूंकि यह मामला है, कृपया हमें अपने प्रस्ताव पर ठीक से विचार करने दें और बाद की तारीख में उत्तर दें। क्या यह स्वीकार्य है? ठीक है। वैसे भी अगली प्रतियोगिता में अभी एक महीना बाकी है। हमारे प्रस्ताव पर विचार करने के लिए अपना समय लेना बुद्धिमानी होगी। इटर्नल डेड के मन में भ्रम की स्थिति पैदा हो गई क्योंकि उसने अथर्व को देखा जो काफी शांत दिखाई दे रहा था। उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि यह आदमी इतने लाभदायक प्रस्ताव को ठुकरा देगा। इटर्नल डेड के फोन काटने के बाद उसके चेहरे पर एक चंचल मुस्कान दिखाई दे रही थी। गिल्ड लीडर, क्या वह सहमत था? शांत मेलोडी मदद नहीं कर सका, लेकिन पूछो। नहीं, उसने इसे अस्वीकार कर दिया। ऐसा लगता है कि फीनिक्स रेन की सहयोगियों के लिए अच्छी नजर है, इटर्नल डेड ने मुस्कुराते हुए कहा। हालांकि वह एक साथी की खातिर हमारे संघों के साथ सहयोग करने का अवसर छोड़ना मूर्खता है।
थंडर द्वीप के लिए संघर्ष उसकी अपेक्षा से कहीं अधिक जटिल था। एक ही स्थान पर विभिन्न महाशक्तियों के साथ ड्रैगन फीनिक्स मंडप महत्वहीन था, फीनिक्स मंडप बहुत कम था। अगर यह इतना आसान होता तो वह बैटल वॉल्व्स के साथ गठबंधन नहीं करता। अब जब जीरो विन ने उनके प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया था तो यह द्वीप के कुल मुनाफे का पांच परसेंट भी सुरक्षित नहीं हो सकता था। शांत मेलोडी दंग रह गया। वह यह जानकर हैरान रह गई कि अथर्व इतना साहसी और सीधा है। अगर यह उसके ऊपर होता तो वह बिना किसी हिचकिचाहट के सहमत हो सकती थी, फिर भी अथर्व ने शांतिपूर्वक इसे अस्वीकार कर दिया था। हालांकि वह फीनिक्स रेन के लिए खुश थी और महिला की अच्छी दोस्त के रूप में ईर्ष्या करती थी, न तो फीनिक्स रेन और न ही जीरो विंग अपने दम पर कोई लाभ प्राप्त करेगी। जिसके बाद क्वाइट मेलोडी ने इस खबर को फीनिक्स रेन से जोड़ा। Big sis Rain eternal dead वास्तव में घृणित है। उसने वास्तव में प्रतियोगिता के बीच में हमारे सहयोगी को शिकार करने की कोशिश की। सौभाग्य से बिग ब्रदर ये अथर्व ने प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। जब ब्लू फीनिक्स ने सौदे के बारे में सुना तो वह इटर्नल डेड को श्राप दिए बिना नहीं रह सकी। हालांकि इटर्नल डेड की पेशकश गुप्त थी, वह हमारे बारे में नौसैनिक शक्ति की कमी के बारे में गलत नहीं था। फीनिक्स रेन फूट फूट कर मुस्कुराई। साथ ही वह खुद को लकी और टच भी महसूस कर रही थी। अगर जीरो विंग नहीं होती तो वह इस प्रतियोगिता से बाहर हो जाती। इस बीच ओआरसी पड़ाव में अथर्व ने एटर्नल डेड के साथ पिछली बातचीत पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी और ओआरसी चीफ की लूट का आकलन करना जारी रखा। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि अतीत में विभिन्न महाशक्तियां गार्जियन बॉस की लूट को प्राप्त करने के लिए इतनी उत्सुक क्यों थीं। वे बहुत सारी अच्छी वस्तुओं को छोड़ देते हैं। अथर्व उत्साह से अपने बैग में रखे सामान को देखने लगा। ओआरसी चीफ ने बत्तीस आइटम गिराए थे, जिनमें से बीस विभिन्न दुर्लभ सामग्रियां थीं। शेष बारह में से सात स्तर पचपन और साठ हथियार और उपकरण के टुकड़े थे, और जिनमें से सबसे कमजोर फाइन गोल्ड रैंक था। ओआरसी चीफ ने टीयर दो skill book, holy prayer, a skill for healers को भी छोड़ दिया था। पवित्र प्रार्थना दुर्लभ टीयर दो एओई हीलिंग मंत्रों में से एक थी। यह बाजार में कई हजार सोने के लिए आसानी से जा सकता है। लूट में एक कांस्य स्पीड बोट और दो डार्क गोल्ड रैंक वाले उपकरण भी शामिल थे, मैजिक रेन गन और thunder beast skin. Magic rain gun एक स्पीड बोट के हथियार की जगह ले सकती है और एक शिखर टीयर दो हमले की शक्ति प्रदर्शित करेगी। बंदूक की हमले की गति बहुत अधिक थी और इसके हमलों से जहर का प्रकोप होगा, जिससे लक्ष्य समय के साथ एचपी खो देंगे और आंदोलन की गति को कम कर देंगे। थंडर बीस्ट स्किन के लिए यह मैजिक वेल स्किन के समान था। जब एक जहाज पर इस्तेमाल किया जाता है तो थंडर बीस्ट स्किन ने जहाज के जादू प्रतिरोध को 10 परसेंट, गति को 4 परसेंट और स्थायित्व को 10 अंक बढ़ा दिया। ये आइटम सभी एक भाग्य के लायक थे। हालांकि यहां तक कि एक साथ जोड़ा गया, वे उतने मूल्य के नहीं थे जितने साधारण हार गार्जियन बॉस ने गिरा दिए थे। थंडर भगवान का आकर्षण। गिल्ड लीडर बॉस ने क्या गिराया? जब एकवा रोज और अन्य लोगों ने अथर्व की खुशी देखी तो उन्हें पता चला कि कुछ आश्चर्यजनक गिरा है। अथर्व ने मुस्कुराते हुए कहा, लूट में मुख्य रूप से सामग्री और उपकरण शामिल हैं, लेकिन हमें एक कांस्य स्पीडबोट और टीयर दो हीलिंग मंत्र, पवित्र प्रार्थना के लिए एक कौशल पुस्तक प्राप्त करने का भी सौभाग्य मिला है।
उसके ऊपर मालिक ने कुछ गिरा दिया जो हमें एक और राक्षस छावनी लेने में मदद करेगा। अथर्व का जवाब सुनकर सभी के होश उड़ गए। उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि लूट इतनी भयावह होगी। यहाँ तक कि विभिन्न महाशक्तियों ने अब तक सीमित संख्या में कांस्य स्पीडबोट ही प्राप्त किए थे। यदि यह मामला सार्वजनिक हो जाता तो अन्य गिल्ड ईर्ष्या से मर जाते। टियर दो पवित्र प्रार्थना के लिए यह एक टीम में उपयोग किए जाने पर एक दर्जन या इतने हीलिंग मंत्रों को टक्कर दे सकता है। यह बाजार में आसानी से कई हजार सोना बेच सकता था। लेकिन इनमें से कोई भी वस्तु उस वस्तु की तुलना में ध्यान देने योग्य नहीं थी जो उन्हें एक और पड़ाव सुरक्षित करने में मदद कर सके। हालाँकि वे अपनी पचास सदस्यीय टीम के साथ एक और छावनी का दावा करने के लिए आश्वस्त थे, यह मानते हुए कि उनके पास पर्याप्त समय था। प्रतियोगिता की आधी से भी कम अवधि शेष रहने पर उनके लिए एक और रेड को समय पर समाप्त करना बहुत कठिन होगा। ऐसा इसलिए था क्योंकि उनके विरोधी राक्षसों तक ही सीमित नहीं थे, बल्कि खिलाड़ी भी थे। विभिन्न महाशक्तियों ने पहले ही अपने दूसरे पड़ावों पर धावा बोलना शुरू कर दिया था। इस बीच थंडर द्वीप में केवल सत्रह राक्षस शिविर उपलब्ध थे। यह सीमित है कि वे कितने छापे मार सकते हैं। इसके अलावा जैसे जैसे समय बीतता गया, महाशक्तियों ने सफलतापूर्वक एक दूसरे दैत्य शिविर को सुरक्षित कर लिया और तीसरे के लिए प्रयास करेंगे। यदि उनकी टीम किसी डेरे को तेजी से साफ नहीं कर पाती है तो द्वीप पर अन्य टीमें उन्हें निशाना बनाएँगी। वे नौ ड्रैगन सम्राट की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली विरोधियों का सामना करेंगे। फिर भी यह जानने के बावजूद अथर्व ने ठान लिया था कि वे एक विशेष वस्तु की मदद से एक और पड़ाव सुरक्षित कर सकते हैं। कोई कल्पना कर सकता है कि यह वस्तु कितनी मूल्यवान थी। ठीक है, हमने पर्याप्त आराम किया है। एक बार फीनिक्स रेन से संपर्क करें और उसे कहें कि वह पचास खिलाड़ियों को ओआरसी शिविर की रक्षा के लिए भेजे। हम इस बीच एक और पड़ाव सुरक्षित करने की तैयारी करेंगे, अथर्व ने जल्दबाजी में निर्देश दिया। थंडर भगवान के आकर्षण को विस्तार से समझाने का उनका कोई इरादा नहीं था। थंडर गॉड्स चार्म एक असाधारण वस्तु थी। अथर्व को उम्मीद नहीं थी कि वे अपने पहले गार्जियन बॉस की हत्या से इसे प्राप्त करने के लिए पर्याप्त भाग्यशाली होंगे। कई बार शिविरों पर छापा मारने के बाद भी केवल कुछ महाशक्तियों ने अतीत में थंडर गॉड का आकर्षण हासिल किया था। इस बीच जिन महाशक्तियों के पास थंडर गॉड्स चार्म्स थे, वे एक साथ बंध गए और थंडर द्वीप पर एकाधिकार कर लिया, जिसके बाद केवल थंडर गॉड्स चार्म्स वाली महाशक्तियाँ ही द्वीप के सहप्रबंधकों में शामिल होने के योग्य थीं। थंडर प्रतीक के विपरीत थंडर भगवान का आकर्षण दुश्मनों के मूल गुणों को दबा नहीं पाएगा। वास्तव में यह बिना किसी मूल गुण बोनस के एक गहरे सोने का हार था। हार में केवल एक ही कौशल था, थंडर गॉड्स ब्लेसिंग। सक्रिय होने पर थंडर गॉड्स ब्लेसिंग सभी सहयोगियों को 30 गज के दायरे में थंडर गॉड्स पावर बफ देता है, जिससे सभी के हमलों से द्वीप के राक्षसों को 100% बिजली की क्षति होती है। उसी समय राक्षसों को एक स्टैकेबल विद्युतीकृत डिबफ प्राप्त होगा जब मारा जाएगा। प्रत्येक डिबफ स्टैक 6 सेकंड के लिए राक्षसों की प्रतिक्रिया की गति, हमले की गति और रक्षा को 3% तक कम कर देगा, अधिकतम 10 बार स्टैकिंग करेगा। थंडर गॉड्स ब्लेसिंग में दो घंटे की अवधि और चार घंटे का कूलडाउन था। थंडर गॉड्स चार्म के साथ राक्षसों के शिविरों पर छापा मारने पर एक टीम की समग्र युद्ध शक्ति एक नए स्तर तक बढ़ जाएगी।
यही कारण था कि थंडर गॉड्स चार्म वाली महाशक्तियों को उन लोगों पर पूर्ण लाभ था जिनके पास नहीं था। अब अथर्व के पास वज्र प्रतीक और वज्र भगवान का आकर्षण दोनों थे। भले ही उसके पास एक छोटी सी टीम हो और उसने पहले बहुत समय बर्बाद किया हो, वह इन दो वस्तुओं के साथ एक और शिविर सुरक्षित कर सकता था। आप अभी भी एक और राक्षस छावनी पर छापा मारना चाहते हैं, जब एकवा रोज ने उससे संपर्क किया तो फीनिक्स रेन दंग रह गई। एक पल के लिए तो उसे समझ ही नहीं आया कि कैसे रिएक्ट करें। केवल दो राक्षसों का पड़ाव बचा है, लेकिन वे आपके स्थान से बहुत दूर हैं। वे राक्षस भी द्वीप के किसी भी शिविर में सबसे कठिन हैं। क्या आप वास्तव में उनमें से एक पर हमला करने का इरादा रखते हैं? उनकी राय में अथर्व की एक छावनी की सफल खरीद पहले से ही एक चमत्कार थी। वह परिणाम से संतुष्ट थी। जहाँ तक एक और पड़ाव सुरक्षित करने का प्रश्न था, उसने विकल्प पर विचार करने का साहस भी नहीं किया। भम्म फीनिक्स पैविलियन मास्टर, कृपया अपने खिलाड़ियों को जल्दी करने के लिए कहें। अगर हम और इंतजार करते हैं तो अन्य गिल्ड उन दो पड़ावों पर छापा मारने की कोशिश कर सकते हैं, एकवा रोज ने सिर हिलाते हुए कहा। इसके बाद उसने कॉल काट दी। बिग सिस रेन, क्या यह थोड़ा बहुत जोखिम भरा नहीं है? इस तथ्य को अनदेखा करते हुए कि वे अन्य संघों को बाधित करेंगे, उन दो छावनी के संरक्षक बॉस लेवल साठ के ग्रैंड लॉर्ड रैंक वाले पुरातन प्रजाति हैं, उन पर छापा मारना असंभव है। इसके अलावा प्रत्येक गार्जियन बॉस को दो विशिष्ट ग्रैंड लॉर्ड्स का संरक्षण प्राप्त है। पचास सदस्यीय टीम के साथ ब्लू फीनिक्स ने चिंतित होकर कहा। उन दो पड़ावों के संरक्षक मालिकों से निपटने की कठिनाई ठीक यही कारण था कि अन्य महाशक्तियों, यहाँ तक कि जो लोग शिविरों के करीब पैदा हुए थे, ने उन्हें अंतिम रूप से बचाने का फैसला किया था। यह एक बात थी कि अथर्व की टीम ने शिविरों पर छापा मारने की कोशिश में अपना बहुत समय बर्बाद किया, लेकिन इसके परिणाम होंगे यदि उन्होंने अन्य महाशक्तियों को लाभ दिया। मुझे नहीं पता, लेकिन हम बहुत कुछ नहीं कर सकते क्योंकि जीरो विंग ने अपना निर्णय लिया था। चलो अभी के लिए कुछ लोगों को भेजते हैं। हम जितना अधिक समय बर्बाद करेंगे, उनकी छापेमारी उतनी ही कठिन होगी, फीनिक्स रेन सिर हिलाते हुए कहा। वह समझ नहीं पा रही थी कि अथर्व ने इतनी सख्त कोशिश क्यों की। तत्काल फीनिक्स रेन ने फीनिक्स पवेलियन के 50 मुख्य लड़ाकों को ओआरसी छावनी तक पहुंचाया। लगभग 10 मिनट के बाद फीनिक्स रेन के समूह को आने में समय लगा। अथर्व ने एक स्थानिक गेट खोला और अपनी टीम को रॉक जायंट कैंप में पहुंचाया। थंडर द्वीप पर विभिन्न राक्षस जातियों में रॉक जायंट्स के पास उच्चतम रक्षा थी। थंडर द्वीप के बाहर विभिन्न संघों के स्काउट्स ने जल्दी से आंदोलन का पता लगाया और अपने वरिष्ठों को खबर से संबंधित किया। जीरो विंग के सदस्य बेतहाशा अहंकारी हैं। सिर्फ इसलिए कि उन्होंने नाइन ड्रैगन्स एम्परर को हरा दिया, उन्हें लगता है कि वे एक शिविर पर छापा मार सकते हैं जिसे चुनौती देने में महाशक्तियों ने झिझक दिखाई है। वे केवल पचास खिलाड़ियों के साथ रॉक जायंट शिविर पर कब्जा करना चाहते हैं। क्या वे वास्तव में उम्मीद करते हैं कि छापे इतने आसान होंगे? एक बार जब हम अपना दूसरा पड़ाव सुरक्षित कर लेंगे तो हम जीरो विंग को सबक सिखाएंगे। विभिन्न महाशक्तियां जीरो विंग द्वारा रॉक जायंट शिविर पर धावा बोलने के प्रयास पर केवल हंस पड़ी। एक स्तर साठ ग्रैंड लॉर्ड रैंक वाली पुरातन प्रजाति कोई हंसी की बात नहीं थी। पांच प्राचीन टॉवर प्रेमियों के साथ भी 200 सदस्यीय टीम के बिना गार्जियन बॉस पर छापा मारना असंभव था। इसके अलावा दो विशिष्ट ग्रैंड लॉर्ड्स ने गार्जियन बॉस की रक्षा की।
दूसरे शब्दों में, रॉक जायंट शिविर पर हमला करने के लिए कम से कम 300 खिलाड़ियों की आवश्यकता होगी। रॉक जायंट्स के पास अपार शक्ति, एचपी और रक्षा थी। यदि कोई शिविर पर सुरक्षित और तेजी से छापा मारना चाहता है तो उन्हें कम से कम 400 खिलाड़ियों की आवश्यकता होगी। यही कारण था कि विभिन्न महाशक्तियों ने अंत में इस डेरे को छोड़ दिया था। विभिन्न महाशक्तियों ने जीरो विंग द्वारा गार्जियन बॉस के आसपास के राक्षसों को बाहर निकालने का प्रयास करने की खबर का स्वागत किया। इससे उनका काफी समय बचेगा। इस बीच जब इटर्नल डेड को खबर मिली तो वह अपनी हंसी नहीं रोक सका। जहां तक उनका सवाल था, अथर्व इस उम्मीद में अपने सुपर गिल्ड्स को जीरो विंग की ताकत साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि वे अपना विचार बदल देंगे। निस्संदेह यह एक बचकाना कदम था। यह सोचना एक मजाक था कि जीरो विंग एक छावनी पर छापा मार सकता है जिसे विभिन्न महाशक्तियों ने भी केवल 50 खिलाड़ियों के साथ चुनौती दी थी। इस बीच रॉक जाइंट शिविर के अंदर अथर्व ने पहुंचने पर थंडर डोमेन को सक्रिय कर दिया। इसके बाद उन्होंने थंडर गॉड्स चार्म को सुसज्जित किया और थंडर गॉड्स ब्लेसिंग को सक्रिय किया। अचानक सभी के पैरों के नीचे एक गहरे नीले रंग की जादुई सरणी बन गई। थंडर गॉड की शक्ति ने तब प्रत्येक खिलाड़ी को सीमा में भर दिया। नीले बिजली के चाप उनके शरीर के चारों ओर घूम रहे थे। कोला, कछुआ, कबूतर, ये वुमियान, तुम तीनों तीन मालिकों को छोड़कर सब कुछ लुभाओगे। हम उन्हें एक ही बार में खत्म कर देंगे, अथर्व ने समय देखकर आदेश दिया। सब कुछ। जब टीम ने अथर्व की रणनीति के बारे में सुना तो वे अपने सामने राक्षस के डेरे को घूरने लगे। जब वे छावनी में रॉक जायंट्स को देख रहे थे तो उन्हें उम्मीद थी कि उन्होंने अपने कमांडर को गलत सुना है। हालांकि रॉक जायंट कैंप को और कैंप की तरह वॉच टावर द्वारा संरक्षित नहीं किया गया था, लेकिन रॉक जायंट्स से निपटना काफी मुश्किल था। जब वे इकट्ठे हुए तो वे और भी शक्तिशाली हो गए। सबसे कमजोर रॉक जायंट लेवल पचपन का सरदार था, जबकि अधिकांश लेवल छप्पन और लेवल सत्तावन लॉर्ड्स थे। लेवल अट्ठावन हाई लॉर्ड्स और लेवल उनसठ ग्रेट लॉर्ड्स भी काफी थे। इन सभी रॉक दिग्गजों के पास उच्च एचपी और रक्षा क्षमता थी। इसके अलावा उनके हमलों में आर्मर ब्रेक को ट्रिगर करने का मौका था, जिससे उनके हमले अपने लक्ष्य की रक्षा को अनदेखा कर सके। हालांकि उनके रैंक के आधार पर आर्मर ब्रेक को ट्रिगर करने की संभावना अलग अलग थी। आर्मर ब्रेक के बिना भी रॉक जायंट्स खिलाड़ियों को काफी नुकसान पहुंचा सकते हैं। यदि वे प्रभाव को ट्रिगर करने के लिए हुए तो उच्च लॉर्ड्स और ग्रेट लॉर्ड्स का उल्लेख नहीं करने के लिए एक लॉर्ड रैंक रॉक जायंट दो या तीन हिट में समान स्तर के एक एमटी को मार सकता है। अगर वे अभी अभी रॉक जायंट शिविर में आ जाते हैं तो राक्षसों को उन्हें मारने में देर नहीं लगेगी। मह यह सही है। हम आसपास के रॉक जायंट्स से पूरी तरह छुटकारा पा लेंगे। हालांकि रॉक जायंट्स के पास उच्च एचपी, डिफेंस और आर्मर ब्रेक है, लेकिन उनके मूवमेंट और अटैक स्पीड काफी कम है। जब तक हम उन्हें बहुत करीब नहीं आने देंगे, वे ज्यादा खतरा पैदा नहीं करेंगे। मुख्य समस्या यह है कि आप तीनों कितना एग्रो कर सकते हैं, अथर्व ने कोला, टर्टल डोव और ये वुमियान को देखते हुए कहा। बाकी लोगों के लिए आक्रमण करने के लिए मेरी आज्ञा की प्रतीक्षा करो। उन्होंने राक्षसों की धीमी प्रतिक्रियाओं के कारण रॉक जायंट कैंप को चुना था। ये राक्षस गतिमान लक्ष्यों को हिट करने के लिए संघर्ष करेंगे और थंडर प्रतीक और थंडर भगवान के आकर्षण के साथ रॉक जायंट के एचपी और रक्षा कोई समस्या नहीं होगी।
इसके अलावा प्रहरी दुर्गों की कमी के कारण धनुर्धारियों या बैलिस्टों की सहायता के बिना रॉक जायंट्स, जो हाथापाई हमलावर थे, को खिलाड़ियों के डीपीएस और सहन शक्ति का सामना करना पड़ेगा। हालाँकि कोला, टर्टल डव और ये वुमिया अब टियर दो खिलाड़ी थे। उनकी सहन शक्ति और उनकी प्रतिक्रिया की गति दोनों में गुणात्मक परिवर्तन आया था। वे टियर एक खिलाड़ियों की तुलना में युद्ध में अधिक समय तक टिके रह सकते थे। एंटी तिकड़ी को जल्द ही एहसास हो गया कि अथर्व उनसे क्या करवाना चाहता है। रॉक जायंट्स के साथ आमने सामने भिड़ने के बजाय उन्हें सिर्फ़ राक्षसों की आक्रामकता को थामने की ज़रूरत थी। उनके लिए यह काफ़ी आसान था। जिसके बाद तीन एमटी अलग हो गए और राक्षसों को लुभाते हुए छावनी के चारों ओर भागे। मौलिक जीवों के रूप में रॉक जायंट्स की धारणा सीमा सामान्य राक्षसों से अधिक थी। तत्काल कोला और अन्य दो शिविर में कदम रखते ही रॉक जायंट्स के एक गश्ती दल ने उन्हें देखा और एंटी तिकड़ी पर आरोप लगाया। हालाँकि कोला और अन्य ने अपना रास्ता नहीं बदला। इसके बजाय उन्होंने अन्य गश्ती दल को लुभाने के लिए छावनी में गहराई तक जाने का आरोप लगाया। मेट्रिक टन तिकड़ी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ी। कई अवरोधों के बावजूद तीनों ने आसानी से भीड़ को पार कर लिया। कुछ बार उन्होंने गलत रास्ता अपनाया और कुछ रॉक जायंट्स के हमले की सीमा के भीतर आ गए, लेकिन उन्होंने तुरंत पर्याप्त प्रतिक्रिया दी और अपनी ढालों से अपना बचाव किया। यहाँ तक कि जब एक ग्रेट लॉर्ड हिट हुआ, तब भी उन्हें लगभग पाँच शून्य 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 का नुकसान हुआ। इन तीन खिलाड़ियों के लिए वह कुछ भी नहीं था। बहुत जल्दी तीन एमटी ने कैंप के साथ सौ या इतने ही रॉक जायंट्स को एक ही भारी भीड़ में घेरने का लालच दिया। एक ही समूह में सैकड़ों रॉक जायंट्स का दृश्य दस हज़ार खिलाड़ियों की सेना से भी अधिक भयानक था। जब वे चले तो उनके पैरों के नीचे से धरती कांप उठी। ठीक है, बड़े पैमाने पर विनाश के साथ हर कोई तैयार हो जाओ। जब अथर्व ने रॉक जायंट सेना को आते देखा तो अपनी टीम को स्थिति में ले गए। हालाँकि जब उनके साथियों ने राक्षसों को देखा तो उनके दिल में डर की एक लहर दौड़ गई। यहाँ तक कि सरदारों के पास भी चार, पाँच सौ, शून्य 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 एचपी थे, जबकि सबसे मज़बूत महान लॉर्ड्स के पास पचास, शून्य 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 एचपी थे। यह निश्चित रूप से एक सेना नहीं थी जिसे वे कुछ बड़े पैमाने के विनाश मंत्रों से हरा सकते थे। जब रॉक जायंट्स अथर्व के तीस गज के दायरे में आ गए, जो टीम में सबसे आगे खड़े थे तो थंडर डोमेन की बदौलत उनके एचपी अचानक गिर गए। इन राक्षसों के मूल गुणों में तीस परसेंट की गिरावट आई थी। अब ग्रेट लॉर्ड्स के पास केवल पैंतीस शून्य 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 एचपी, हाई लॉर्ड्स के पास इक्कीस शून्य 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 शून्य, लॉर्ड्स के पास तेरह शून्य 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 और सरदारों के पास तीन एक सौ पचास शून्य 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 एचपी थे। कोला, कछुआ कबूतर, ये वुमियान उनकी पीड़ा को पकड़ो। हमलावर मेरे निशाने पर। अथर्व ने आज्ञा दी। समझा। तुरंत एंटी तिकड़ी ने मुड़कर रॉक जायंट सेना का सामना किया। इसके बाद उन्होंने गार्जियन नाइट की टियर दो स्किल, पनिशिंग लाइट और शील्ड वॉरियर की टियर दो स्किल वॉर रेस का इस्तेमाल किया। दोनों कौशल एओई ताने थे और अस्थायी रूप से राक्षसों को सब कुछ अनदेखा करने के लिए मजबूर करेंगे, लेकिन कौशल का उपयोग करता।
साथ ही स्किल्स ने यूजर के डिफेंस को बढ़ाया। एंटी तिकड़ी ने तीन अलग अलग जगहों पर ताने का इस्तेमाल किया। हालांकि वे हर रॉक जायंट के एग्रो को नहीं खींच सके, लेकिन उन्होंने अधिकांश राक्षसों को पकड़ लिया। एंटी को अपनी पकड़ स्थिर करते देख अथर्व ने फ्लेम डोमेन का अनुसरण किया। चट्टान की विशाल सेना में हर राक्षस को भस्म करते हुए आग के ऊंचे खंभे जमीन से उठे। ज्वलनशील खंभों के चारों ओर बिजली के चाप भी नृत्य करते हैं। पहले हमले ने न केवल रॉक जायंट्स में से प्रत्येक को चार सौ शून्य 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 से अधिक का नुकसान पहुंचाया, बल्कि इसने राक्षसों को विद्युतीकृत डीबफ के चार ढेरों के साथ भड़काया, जिससे उनकी रक्षा और प्रतिक्रिया की गति कम हो गई। जब तक फ्लेम डोमेन की सात सेकंड की अवधि समाप्त हो गई, तब तक कुछ प्रमुख रैंक वाले रॉक जायंट्स मर चुके थे। इसके बाद अथर्व ने लाइटनिंग एज के साथ काम किया। शेष रॉक जायंट्स को पांच सेकंड के लिए हर सेकंड तीन सौ शून्य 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 से अधिक की क्षति का सामना करना पड़ा। रॉक जायंट्स रैंक के मुखिया में से कोई भी दो एओई से बच नहीं पाया था, जिससे राक्षस सेना की संख्या आधी हो गई थी। नतीजतन कोला और अन्य लोगों के पास शेष रॉक जायंट्स को एक ही स्थान पर इकट्ठा करने का एक आसान समय था। अच्छा, डीपीएस हमला, अथर्व ने आज्ञा दी। झाओ युएरू, ब्लैकी, एक्वारोज, एल्यूरिंग समर और वायलेट क्लाउड ने तुरंत अपने बड़े पैमाने पर विनाश मंत्र जारी किए। हालांकि उनके किसी भी हमले ने अथर्व के हमले जितना नुकसान नहीं पहुंचाया, लेकिन संयुक्त होने पर नुकसान आश्चर्यजनक था। इसके अलावा रॉक जायंट्स के पास अब विद्युतीकृत डिबफ के दस ढेर थे, जिससे कोला और उसके साथी एमटी पर बोझ कम हो गया। बड़े पैमाने पर विनाश मंत्रों की लहर के बाद युद्ध क्षेत्र लॉर्ड रैंक वाले रॉक जायंट्स से रहित था। अब केवल 40 plus half HP high lords और छह ग्रेट लॉर्ड्स दो तिहाई एचपी के साथ रह गए हैं। इसके साथ डेरा खाली करने का असंभव कार्य एक प्राप्य लक्ष्य बन गया। हर कोई उच्च देवताओं को प्राथमिकता दें। सभी एमटी उन्हें अलग करें, उन्हें पतंग उड़ाओ और उन्हें अपने पास मत आने दो, अथर्व ने आज्ञा दी। विद्युतीकृत डीबफ के दस ढेर के साथ यहां तक कि टीयर एक एमटी भी ग्रेट लॉर्ड्स के हमलों से आसानी से बच सकते थे। जब तक वे दस ढेर बनाए रखते थे, वे राक्षसों को बिना किसी समस्या के पतंग उड़ा सकते थे। सॉलिटरी नाइन और डार्क मैडनेस ने आगे बढ़कर रॉक जायंट के कुछ एग्रो को खींच लिया, जो पिछले बमबारी के कारण वर्तमान में अराजक था। फिर उन्होंने अपने राक्षसों को टीम के चारों ओर घुमाया, जिससे खिलाड़ियों को हमला करने की अनुमति मिली। जीरो विंग और असुर के सदस्य रॉक जायंट्स का इलाज कर रहे थे, जिसे अन्य टीमों ने लक्ष्य अभ्यास की तरह हराना असंभव समझा था। रॉक जायंट्स डिफेंस को दबाने के बाद वे समान स्तर के ओक्स से अधिक कठिन नहीं थे। इसके अलावा एक्वा रोज और अन्य टीयर दो स्किल्स के साथ टीम ने आधे एचपी हाई लॉर्ड को खत्म करने में तीस सेकंड से भी कम समय लिया। समय जल्दी बीत गया। हर पांच मिनट में अथर्व फ्लेम डोमेन कास्ट करता था। हर दस मिनट में अथर्व ने लाइटनिंग एज को अंजाम दिया और अन्य ने फ्रॉस्ट फ्लेम हेल जैसे बड़े पैमाने पर विनाश मंत्र का इस्तेमाल किया। लड़ाई शुरू होने के तीस मिनट से भी कम समय में कैंप की परिधि में रॉक जायंट्स को नष्ट कर दिया गया था। टीम के सदस्यों के ई एक्सपी बार खिला रहे थे। जेंटल स्नो और झाओ युएरू जैसे टीयर एक खिलाड़ियों ने प्रचुर मात्रा में ई एक्सपी से एक पूर्ण स्तर भी प्राप्त कर लिया था। इस बीच विभिन्न महाशक्तियां जो अपने दूसरे पड़ाव पर छापा मार रही थीं, ने अंततः अपने छावनी की परिधि में राक्षसों का सफाया कर दिया।
जीरो विंग की टीम द्वारा रॉक जाइंट कैंप के बाहरी क्षेत्र को तेजी से साफ करने के बाद इसकी सफलता की खबर जल्द ही विभिन्न महाशक्तियों तक पहुंच गई। उन्होंने आधे घंटे से भी कम समय में बाहरी क्षेत्र के रॉक दिग्गजों को निकाल लिया। यह कैसे संभव है? उन्होंने एक ही बार में परिधि में सब कुछ मार डाला। क्या वे सिर्फ पचास व्यक्ति टीम नहीं हैं? उनका डीपीएस इतना ऊंचा कैसे है? मैंने वास्तव में जीरो विंग के सदस्यों को कम करके आंका है। वे वास्तव में रॉक जाइंट कैंप पर कब्जा कर सकते हैं। विभिन्न महाशक्तियों को झटका लगा। इन महाशक्तियों ने सर्वसम्मति से सहमति व्यक्त की थी कि रॉक जाइंट शिविर से निपटना सबसे कठिन होगा। विशेष रूप से द रॉक जायंट्स की आर्मर ब्रेक क्षमता ने एक बड़ा खतरा उत्पन्न कर दिया। यदि एमटी ने राक्षसों को टैंक देने की कोशिश की तो वे मर जाएंगे। इसलिए इन राक्षसों से लड़ते समय खिलाड़ियों को अधिक से अधिक हमलों को चकमा देने की आवश्यकता होगी। हालांकि रॉक जायंट्स बड़े पैमाने पर थे, जिसने उन्हें सामान्य राक्षसों की तुलना में एक बड़ी हमले की सीमा दी। इसने एमटी के लिए रॉक जायंट्स के हमलों को चकमा देना बहुत मुश्किल बना दिया। यहां तक कि अगर कोई खिलाड़ी एक शोधन दायरे का विशेषज्ञ था तो लगातार टालमटोल युद्धाभ्यास उनके शरीर पर कर लगाएगा। फिर भी अगर कोई छोटे से बचने वाले युद्धाभ्यास पर भरोसा करता है तो वे राक्षसों के हमले की सीमा से बचने में विफल रहेंगे। थोड़े समय के लिए बड़े कपटपूर्ण युद्धाभ्यास पर भरोसा करना भारी बख्तरबंद एमटी के लिए कोई समस्या नहीं होगी, लेकिन भाग्य के अनुसार रॉक जायंट्स के पास उच्च एचपी और रक्षा दोनों थे। उन्हें मारने में काफी समय लगेगा। अगर लड़ाई के बीच में एमटी का दमखम खत्म हो जाता है तो टीम को भागना होगा और फिर से शुरू करना होगा। रॉक जायंट्स से निपटने में एक टीम जितना समय बर्बाद करेगी वह समस्या का एक छोटा सा हिस्सा था। बड़ा मुद्दा यह था कि मरने पर खिलाड़ी कितने स्तर खो देंगे। यदि खिलाड़ी बहुत अधिक स्तरों को खो देते हैं तो वे अपने वर्तमान हथियारों और उपकरणों का उपयोग करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं, पुरानी वस्तुओं का उपयोग करने के लिए मजबूर हो जाते हैं या पूरी तरह से युद्ध से निवृत्त हो जाते हैं। तीन डंगेंस के विपरीत एमटी केवल थंडर द्वीप पर बहुत कम संख्या में मरने का जोखिम उठा सकते थे। अन्य महाशक्तियों की तुलना में जब नाइन ड्रैगन्स सम्राट जो एक शिविर छापे के बीच में थे ने खबर सुनी तो उनकी अभिव्यक्ति रोष से मुड़ गई। सबसे पहले जीरो विन ने उनकी टीम के पहले छापे में लगाए गए समय और प्रयास को बर्बाद करते हुए उनके ओआरसी छावनी को चुरा लिया था। अब इससे पहले कि वह नए पड़ाव की परिधि को साफ करता, जीरो विन ने रॉक जाइंट शिविर की परिधि को साफ कर दिया। अगर यह खबर ड्रैगन फिनिक्स पवेलियन के गिल्ड एल्डर्स तक पहुंची तो उनके बारे में उनका अनुमान गिर जाएगा। पवेलियन मास्टर, अब जब जीरो विन की टीम ने परिधि को साफ कर दिया है तो हम उन्हें परेशान करने के लिए एक टीम का आयोजन कर सकते हैं। भले ही हम जीरो विन की टीम को खत्म नहीं कर सकते, हम कम से कम उन्हें दूसरा पड़ाव हासिल करने से रोक सकते हैं, मार्शल ड्रैगन ने सुझाव दिया। एक राक्षस के डेरे के भीतरी क्षेत्र और उसकी परिधि में बहुत बड़ा अंतर था। हालांकि अधिक राक्षसों ने परिधि पर गश्त की, आंतरिक क्षेत्र के राक्षस औसतन बहुत मजबूत थे। उदाहरण के लिए रॉक जाइंट कैंप को लें।
आंतरिक क्षेत्र में सबसे कमजोर रॉक जायंट एक भगवान था। हालांकि उनमें से बहुत से नहीं थे, फिर भी उन्हें हराना अधिक कठिन था। यदि वे अभी रॉक जायंट पड़ाव के लिए एक बल भेजते हैं तो यह तीस या इतने ही मिनटों में पहुंच जाएगा। यह अत्यधिक संभावना नहीं थी कि बल के वहां पहुंचने से पहले जीरो विंग गार्जियन बॉस तक पहुंच जाएगा। उनके पास निश्चित रूप से संकटमोचन गिल्ड के छापे को बाधित करने का एक मौका था। नहीं, हम जोखिम नहीं उठा सकते। यह मत भूलो कि उनके पास अभी भी एक टेलीपोर्टेशन गेट है जो उन्हें तुरंत द्वीप के पार यात्रा करने की अनुमति देता है। यदि हम अपनी सेना को विभाजित करते हैं तो वे फिर से हमारे छावनी को चुराने के लिए आ सकते हैं। इसके अलावा क्या करें? आप वास्तव में सोचते हैं कि रॉक जायंट कैंप पर छापा मारना इतना आसान है? यह मत भूलिए कि गार्जियन बॉस एक ग्रैंड लॉर्ड रैंक की पुरातन प्रजाति है। हालांकि नौ ड्रैगन सम्राट इसे स्वीकार करने से नफरत करते थे, उनकी वर्तमान टीम जीरो विंग को भड़काने का जोखिम नहीं उठा सकती थी। अभी के लिए हमारे सभी उपलब्ध बलों को यहाँ इकट्ठा होने के लिए कहें। हम इस छावनी पर छापा मारने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। समझ गया। मैं उन्हें तुरंत सूचित करूंगा। जैसा कि मार्शल ड्रैगन ने अपने कमांडर के तर्क को सुना, उसे जीरो विंग का ट्रम्प कार्ड याद आया। यह ठीक उसी ट्रम्प कार्ड के कारण था कि उनकी टीम को एक के बाद एक हार का सामना करना पड़ा था और अभी तक एक भी पड़ाव पर कब्जा नहीं करना था। आसपास लोनली हेवन फर्मामेंट के गिल्ड लीडर ने जीरो विंग की सफलता के बारे में सुना तो गंभीर अभिव्यक्ति की। यह कैसे हो सकता है? जब लोनली हेवन ने सुना कि जीरो विंग ने रॉक जायंट शिविर के आंतरिक क्षेत्र पर हमला करना शुरू कर दिया है तो उसके दिल में पछतावा हुआ। वह फीनिक्स रेन की हरकतों से खफा थे। आखिरकार फर्मामेंट पहली दर वाली गिल्ड थी जिसने अपनी नौसेना को विकसित करने पर ध्यान केंद्रित किया था। फिर भी फीनिक्स रेन ने जीरो विंग को अधिक महत्वपूर्ण माना, यहां तक कि गिल्ड को विभिन्न लाभ और एक टोन क्रेडिट प्रदान किया। ऐसा करके फीनिक्स रेन ने चुपचाप अपनी राय व्यक्त की थी कि फर्मेंट जीरो विंग जैसे गिल्ड से तुलना नहीं कर सकता। इसलिए उन्होंने इसके बजाय नाइन ड्रैगन्स सम्राट के पक्ष में शामिल होने का फैसला किया था। ऐसा करने से फर्मामेंट न केवल थंडर द्वीप पर एक अस्थायी टेलीपोर्टेशन सरणी को सुरक्षित करेगा, बल्कि नौ ड्रैगन सम्राट गिल्ड में निवेश करेगा, जिससे फर्मामेंट को और अधिक तेजी से विकसित करने की अनुमति मिलेगी। फिर भी उनका फैसला उल्टा पड़ गया था। यहां तक कि अगर नौ ड्रैगन ने एक राक्षस छावनी हासिल की तो भी फर्म को एक अस्थायी टेलीपोर्टेशन सरणी नहीं मिलेगी। दूसरी ओर जीरो विंग, जिसे उन्होंने मान लिया था कि निराधार रूप से अभिमानी था, जब गिल्ड ने फीनिक्स रेन दो राक्षस शिविरों का वादा किया था, उस वादे को पूरा करने के करीब था। थंडर द्वीप पर अस्थायी टेलीपोर्टेशन सरणी के बिना आकाश के पास मृत्यु के सागर में विकसित होने की नींव नहीं होगी। जैसा कि लोनी कैसल ने फीनिक्स रेन को धोखा देने के अपने फैसले पर खेद व्यक्त किया, अथर्व की टीम ने रॉक जायंट शिविर के आंतरिक क्षेत्र को तेजी से साफ कर दिया। अथर्व परिधि की तुलना में भीतरी क्षेत्र में अधिक सावधान था।
उसके पास कोला, टर्टल डोव और ये वुमियन थे, जो केवल तीन या चार गश्ती दलों को लुभाते थे क्योंकि प्रत्येक का नेतृत्व एक महान भगवान कर रहे थे। जबकि कोला के समूह ने रॉक जायंट्स को मार डाला, सॉलिटरी नाइन और डार्क मैडनेस ने स्ट्रगलर्स के एग्रो को खींच लिया। इसी तरह टीम ने गार्जियन बॉस के आसपास गश्ती दलों की संख्या में लगातार कमी की। चूँकि टीम को कम राक्षसों का सामना करना पड़ा, रॉक जायंट्स को मारने में उनके पास बहुत आसान समय था। प्रत्येक लहर को समाप्त होने में केवल लगभग दस मिनट का समय लगा। लगभग एक घंटे तक लड़ने के बाद उन्होंने शिविर के केंद्र में सभी 200 से अधिक रॉक जायंट्स का सामना किया। छावनी के केंद्र में केवल राक्षस बचे थे, जो स्तर साठ रॉक किंग और स्तर साठ रॉक गार्ड थे। रॉक किंग मौलिक प्राणी, पुरातन प्रजाति, ग्रैंड लॉर्ड। स्तर साठ एचपी दो सौ शून्य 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 दो सौ शून्य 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 शून्य। रॉक गार्ड प्राथमिक प्राणी, विशिष्ट ग्रैंड लॉर्ड। स्तर साठ एचपी एक सौ पचास शून्य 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 एक सौ पचास शून्य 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 शून्य। ज़ीरो विंग और असुर के सदस्यों ने जब तीनों बॉस के एचपी को देखा तो वे कांप उठे। प्रत्येक रॉक गार्ड में तीन एचपी बार थे। इस बीच रॉक किंग के पास पाँच थे। खिलाड़ियों के एचपी बार इस बात का सूचक थे कि किसी भी समय उनके पास कितना एचपी था। एचपी बार का राक्षसों के लिए एक अलग अर्थ था। प्रत्येक एचपी बार एक राक्षस के पास उनके युद्ध मानकों का प्रतीक था। एक से अधिक वाले एक राक्षस के पास एक ही बार के साथ समान रैंक और स्तर के राक्षस की तुलना में उच्च युद्ध मानक थे। तीन एचपी बार वाला एक राक्षस उन खिलाड़ियों के बराबर मुकाबला मानकों का प्रदर्शन कर सकता है जो ट्रायल टावर की तीसरी मंजिल तक पहुँच सकते हैं, जबकि पाँच एचपी बार वाला राक्षस ट्रायल टावर की पांचवीं मंजिल तक पहुँच सकता है। हालाँकि यह मूल्यांकन पद्धति आवश्यक रूप से सटीक नहीं थी, यह वास्तविक संख्या से बहुत दूर नहीं थी। ट्रायल टावर की पांचवीं मंजिल तक पहुँचने का मतलब था कि किसी के पास एक विशेषज्ञ के स्तर थे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उन्होंने इसे कैसे देखा। दो सौ शून्य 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 एचपी के विशेषज्ञ से लड़ना आत्मघाती था। इसके अलावा उनकी टीम में केवल पचास खिलाड़ी थे। गिल्ड लीडर हमें इससे कैसे लड़ना चाहिए, रॉक किंग को देखते हुए एक्वा रोज ने पूछा। उसे नहीं पता था कि उन्हें इस गार्जियन बॉस पर कैसे छापा मारना चाहिए। कोला, ये वुमियन और सॉलिटरी एक दूसरे के साथ शील्ड स्विच करते हैं। कोला सॉलिटरी का उपयोग करेगा, ये वुमियन कोला का उपयोग करेगा और सॉलिटरी ये वुमियान का उपयोग करेगा। कोला रॉक किंग को टैंक देगा और मैं आपको पक्षों से समर्थन दूँगा। टर्टल डव और ये वुमिया दो विशिष्ट मालिकों को एकांत और अंधेरे के समर्थन से टैंक देंगे। जब लड़ाई शुरू होती है तो दो विशिष्ट मालिकों को फुसलाएँ। बाकी सब अपने हमलों को रॉक किंग पर केंद्रित करें। अगर उस योजना के साथ किसी को कोई समस्या नहीं है तो चलिए शुरू करते हैं। हालाँकि अथर्व ने अपने पिछले जीवन में कभी भी थंडर द्वीप पर राक्षसों के किसी भी शिविर पर छापा नहीं मारा था। उसने छापे के बहुत सारे वीडियो देखे थे, इसलिए कमोबेश वह जानता था कि रॉक किंग पर कैसे हमला किया जाए। हालाँकि दिन के अंत में रॉक किंग एक पुरातन प्रजाति थी। सुरक्षा की दृष्टि से यह सबसे अच्छा होगा यदि कोला टाइटन गार्ड का उपयोग करे। ढाल स्विच करें, कोला भ्रमित था। वर्तमान में उसके पास एपिक रैंक के ड्रैगन स्केल शील्ड से लैस था, फिर भी अथर्व चाहता था कि वह सॉलिटरी नाइन की शील्ड का उपयोग करे।
जब जेंटल स्नो और अन्य जीरो विंग के ऊपरी सोपानों ने अथर्व का आदेश सुना तो उन्होंने उसे उलझन में डाल दिया। चूंकि कोला रॉक किंग को टैंक देगा, इसलिए उसे अपने पास मौजूद सर्वोत्तम वस्तुओं का उपयोग करना चाहिए, फिर भी अथर्व नहीं चाहता था कि वह ड्रैगन स्केल शील्ड का उपयोग करे। यह निस्संदेह रॉक किंग पर छापा मारना और भी कठिन बना देगा। इसके अलावा वे यह सुनकर और भी हैरान थे कि अथर्व कोला का समर्थन करेगा। उच्च एचपी और रक्षा के अलावा गार्जियन नाइट और शील्ड वॉरियर वर्गों में भी निष्क्रिय कौशल थे जो हमलों से होने वाली क्षति और पक्षाघात के प्रभाव को कम करते थे। तलवारबाज वर्ग के पास इस तरह का कौशल नहीं था। इस बीच एक बॉस जितना अधिक शक्तिशाली होता है, उसके एक हमले के बाद एक खिलाड़ी को लकवा मार जाता है। यदि लकवा बहुत लंबे समय तक बना रहा तो मेट्रिक टन अपने रक्षात्मक चक्र को बनाए रखने में विफल हो सकता है और मर सकता है। इसलिए लीड एमटी का समर्थन करने के लिए टीमों ने शायद ही कभी गारंटी प्लेट कवच वर्गों पर भरोसा किया, आमतौर पर शील्ड वॉरियर्स और गार्जियन नाइट्स पर भरोसा करते थे। हालांकि जब कोला ने टाइटन गार्ड प्राप्त किया और शील्ड की विशेषताओं की जांच की तो उसका जबड़ा गिरा। एक पल के लिए तो उसे लगा कि कहीं उसकी आंखें कोई चाल तो नहीं चल रही हैं। क्या अद्भुत गुण हैं। कोला ने टाइटन गार्ड को चौड़ी आंखों से देखा। मूल रूप से वह ड्रैगन स्केल शील्ड के साथ भाग लेने के लिए कुछ हद तक अनिच्छुक था, लेकिन उसे पहली नजर में टाइटन गार्ड से प्यार हो गया। भगवान के डोमेन में खंडित पौराणिक आइटम व्यावहारिक रूप से मिथक थे। हालांकि टाइटन गार्ड अभी एक एपिक आइटम था, लेकिन एक लाख मैजिक क्रिस्टल इकट्ठा करने के बाद वह इसे फ्रैगमेंटेड लीजेंडरी रैंक में अपग्रेड कर सकता था। यहां तक कि वह ढाल से लैस एक पौराणिक राक्षस को भड़काने की हिम्मत भी करेगा, एक ग्रैंड लॉर्ड रैंक वाली पुरातन प्रजाति का उल्लेख नहीं करेगा। इसके अलावा एपिक रैंक पर भी टाइटन गार्ड के गुण और कौशल ड्रैगन स्केल शील्ड की तुलना में कहीं अधिक प्रभावशाली थे। एक क्षण बाद हर कोई स्थिति में आ गया और रॉक किंग और उसके रॉक गार्ड्स से निपटने के लिए तैयार हो गया। एक सौ गज की दूरी से भी टीम के सदस्य रॉक किंग की भयानक आभा महसूस कर सकते थे। उनकी सांसें तेज हो गईं। यह हाथापाई खिलाड़ियों के लिए विशेष रूप से सच था। रॉक किंग का विशाल फ्रेम तीस मीटर लंबा एक ऊंची इमारत की तरह लग रहा था। उन्हें इस बात में कोई संदेह नहीं था कि अगर वे इसके हमलों का उचित तरीके से सामना करने में विफल रहते हैं तो वे तुरंत मर सकते हैं। एमटी छापेमारी शुरू करें। जब सब तैयार हो गए तो अथर्व चिल्लाया। अथर्व के आदेश के साथ कोला, टर्टल डव और ये वुमिया हरकत में आ गए। लेवल साठ रॉक किंग और रॉक गार्ड्स पर अलग अलग चार्ज करने लगे। जिस क्षण एमटी राक्षसों की एक सौ गज की धारणा सीमा के भीतर थे, तीनों मालिकों ने, जो छावनी के केंद्र में वेदी पर खड़े थे, अपनी लाल आंखें खोलीं। जैसे ही तीनों मालिकों ने अपनी आंखें खोलीं, अथर्व ने रॉक जायंट्स को दबाने के लिए थंडर डोमेन को सक्रिय कर दिया। हालांकि क्षमता उतनी प्रभावी नहीं थी, केवल रॉक किंग और रॉक गार्ड्स के मूल गुणों को बीस परसेंट तक दबा दिया। थंडर डोमेन सक्रिय होने के बाद भी रॉक किंग के पास एक सौ अस्सी शून्य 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 एचपी था। थंडर डोमेन के दमन ने रॉक किंग को क्रोधित कर दिया। गार्जियन बॉस ने दहाड़ मारी और अपनी बाहें फैला दी। इसके बाद इसने अपनी मुट्ठी जमीन पर पटक दी। बूम! टकराने पर जमीन चकनाचूर हो गई और एक शक्तिशाली शॉकवेव रॉक किंग से दूर चली गई।
ज्वार की लहर की तरह रॉक किंग के चारों ओर की ज़मीन कोला और अन्य की ओर बढ़ते हुए 10 मीटर से अधिक ऊँची हो गई, पृथ्वी सुनामी की लंबाई से बचना असंभव था। टीयर तीन जादू, पृथ्वी स्पंदन। यह देखकर एमटी तिकड़ी ने लापरवाह होने की हिम्मत नहीं की क्योंकि उन्होंने तुरंत अपने लाइफ सेविंग स्किल्स को सक्रिय कर दिया। संरक्षण आशीर्वाद। कवच वाली दीवार। पीछे की लाइन पर मरहम लगाने वालों ने तुरंत जादू की ढालें और तीन एमटी पर एचओटी हील ओवर टाइम मंत्र डालना शुरू कर दिया। रॉक किंग के पृथ्वी स्पंदन से टकराने पर कोला और अन्य की रक्षा करने वाली जादुई ढालें बिखर गईं और तीन एमटी एक दर्जन गज की दूरी पर पीछे की ओर फेंके गए। जब उनके शरीर ज़मीन में पटक दिए गए तो उनके एचपी तेज़ी से कम होने लगे। 50 परसेंट सीमा पार करने के बाद ही उनका एचपी बंद हुआ। यह देखकर जेंटल स्नो और अन्य लोग हांफने लगे। एक हिट ने उनके तीन मीट्रिक टन एचपी के आधे से अधिक का उपभोग किया था। इसके अलावा, यह उनके जीवन रक्षक कौशल को सक्रिय करने के बाद था। उनके जीवन रक्षक कौशल के बिना एमटी तिकड़ी की मृत्यु हो जाती। सौभाग्य से अथर्व ने ही इन तीनों को पहले भेजा था। एमटी सिक्योर एग्रो। चिकित्सक एमटी पर आपके पास जो कुछ भी है उसका उपयोग करें। बाकी सब एमटी के एग्रो होने के बाद ही हमला करें, अथर्व अवाक रह गया। आखिरकार यह केवल रॉक किंग का शुरुआती हमला था। हालाँकि उन्होंने व्यक्तिगत रूप से कभी भी रॉक किंग पर छापा नहीं मारा था, उन्होंने कई थंडर द्वीप प्रतियोगिताओं की रिकॉर्डिंग देखी थी। वह द्वीप के संरक्षक आकाओं से बहुत परिचित थे। वह उनके सभी कौशल और कमजोरियों को जानता था। दो कारकों ने रॉक किंग को एक विशेष रूप से चुनौतीपूर्ण दुश्मन बना दिया, उल्का बमबारी और लाइफ डिवीज़न। दोनों शक्तिशाली टीम वाइप चालें थीं। यदि इनसे उचित तरीके से निपटा नहीं गया तो ये कौशल एक टीम का सर्वनाश कर देंगे। खिलाड़ियों को बचने का मौका भी नहीं मिलेगा। उन दो चालों की तुलना में टीयर तीन अर्थ स्पंदन बच्चों का खेल था। अन्यथा, रॉक किंग को थंडर द्वीप पर तीन सबसे मज़बूत मालिकों में से एक के रूप में सार्वजनिक रूप से स्वीकार नहीं किया जाता। अथर्व की आज्ञा सुनकर सभी हरकत में आ गए। कोला ने रॉक किंग पर अपना आक्रमण सुरक्षित कर लिया और गार्जियन बॉस को हलकों में पतंग देना शुरू कर दिया, जबकि टर्टल डोव और ये वुमियन ने गार्जियन बॉस से दूर दो रॉक गार्ड्स को लुभाया। इस बीच सॉलिटरी नाइन और डार्क मैडनेस ने रॉक गार्ड्स को मारने में टर्टल डोव और ये वुमियान की मदद की। हालाँकि दिन के अंत में एक महान भगवान अभी भी एक महान भगवान थे। यहाँ तक कि अगर थंडर डोमेन ने रॉक किंग और रॉक गार्ड्स को कमज़ोर कर दिया तो उनकी गति और हमले की गति अभी भी ग्रेट लॉर्ड रैंक वाले रॉक जायंट्स से बेहतर थी। जब तीनों मालिकों ने एमटी पर अपनी हथेलियों से हमला किया तो ऐसा लगा जैसे वे मक्खियाँ उड़ा रहे हों। उनकी प्रत्येक हथेली आसानी से आठ गज की दूरी पर थी। टीयर दो में कोला और अन्य की पदोन्नति के बावजूद उन्होंने मालिकों के हमलों को चकमा देने के लिए संघर्ष किया और समय समय पर हमले हुए। टर्टल डव और ये वुमिया कुछ हद तक भाग्यशाली थे। उनके जीवनरक्षक कौशल अभी भी सक्रिय होने के कारण उन्होंने रॉक गार्ड्स के सामान्य हमलों को अवरुद्ध करने पर केवल लगभग आठ शून्य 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 क्षति प्राप्त की। हालाँकि कोला उतना भाग्यशाली नहीं था। जब रॉक किंग ने उसे थप्पड़ मारा तो कोला ने अपनी ढाल को मोड़ लिया, जिससे रॉक किंग की हथेली फिसलने को मजबूर हो गई क्योंकि उसने हमले को रोक दिया, लेकिन फिर भी उसे बारह शून्य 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 से अधिक का नुकसान हुआ।
सौभाग्य से टाइटन गार्ड में स्विच करने के बाद कोला का एचपी तिहत्तर हज़ार तक बढ़ गया था, जिसने उसे हर 20 सेकंड में एक हमले को नाकाम करने की अनुमति दी थी। भगवान का शुक्र है कि मैं टाइटन गार्ड में बदल गया। अन्यथा मैं इस चीज़ को टैंक नहीं कर पाता। जितना अधिक कोला ने टाइटन गार्ड को नियुक्त किया, उतना ही उसे उससे प्यार हो गया। उनकी राय में अतिरिक्त एचपी और क्षति अशक्तता गौण थे। पक्षाघात कम करने का प्रभाव ढाल की सच्ची शक्ति थी। पक्षाघात में 30 परसेंट की कमी ने उसे रॉक किंग के हमलों को आसानी से चकमा देने और ब्लॉक करने की अनुमति दी। उस प्रभाव के बिना वह दूसरे हमले को रोकने के लिए समय पर प्रतिक्रिया नहीं कर पाएगा, भले ही उसने पहले को अवरुद्ध कर दिया हो और उसके नुकसान को कम कर दिया हो। उसे रॉक किंग के हमलों का पूरा खामियाजा भुगतना होगा, और अगर ऐसा हुआ तो उसे एक सफल ब्लॉक के साथ तीस शून्य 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 का नुकसान होने पर आश्चर्य नहीं होगा। द रॉक किंग कोई पुशोवर नहीं था। द आर्किक स्पीशीज की रक्तरेखा ने रॉक किंग को अन्य रॉक जायंट्स की तुलना में उच्च हमले की गति और प्रतिक्रिया की गति प्रदान की। नतीजतन यह कोला पर दो बार हमला कर सकता है, जिससे गार्जियन नाइट के पक्षाघात का प्रभाव बिगड़ गया। जब रॉक किंग का तीसरा हमला हुआ तो कोला समय पर हमले को रोकने के लिए स्थिति में नहीं जा सका। टाइटन गार्ड की पूरी चौड़ाई के साथ हमले को रोकने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। अचानक रॉक किंग की नीचे उतरती हथेली पर एक नीली चमक आ गई। बूम! प्रभाव ने रॉक किंग के हमले के पथ को विचलित कर दिया। इसकी ताड़ की हड़ताल कोला से आधा गज की दूरी पर उतर गई। गिल्ड लीडर एक्वा रोज और अन्य लोग चौंक गए। अथर्व ने रॉक किंग के हमले को विफल कर दिया था, फिर भी एक हिट लेने के बावजूद वह केवल दस हज़ार एचपी से थोड़ा अधिक ही खो पाया था। जब एमटी ने हमले को डिफ्लेक्ट किया तो उसे कोला से कम नुकसान हुआ था। जवाबी हमले का सबसे प्रभावशाली पहलू यह था कि अथर्व ने पक्षाघात से पीड़ित होने के कोई लक्षण नहीं दिखाए। जिस पवित्र तलवार को उसने चलाया था, वह केवल थोड़ी सी कांप उठी। खिलाड़ियों को थंडर आइलैंड पर अपनी खुद की विशेषताओं पर भरोसा करना पड़ता था। किसी भी निडर कौशल का उपयोग करने की मनाही थी, फिर भी अथर्व ने इस तरह के एक आश्चर्यजनक उपलब्धि हासिल की थी। कितनी जबरदस्त ताकत है। अथर्व ने अपने हाथ में गुनगुनाती पवित्र तलवार को गुनगुनाते हुए देखा। उनके साथी चकित थे कि अथर्व को रॉक किंग के हमले को रोकने से केवल दस शून्य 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 से थोड़ा अधिक नुकसान हुआ था। हालाँकि केवल अथर्व ही समझ सका कि वास्तव में कितना बड़ा नुकसान हुआ था। वर्तमान में वह लेवल साठ टियर दो ब्लेड सेंट था। इसके अलावा उनके पास तीन खंडित पौराणिक वस्तुओं के शीर्ष पर कई महाकाव्य हथियार और उपकरण के टुकड़े थे। हालाँकि अंगूठियों और टोपी ने हथियारों की तुलना में बहुत कम बढ़ावा दिया, फिर भी वे कीमती खंडित पौराणिक वस्तुएँ थीं, महाकाव्य वस्तुओं की तुलना नहीं की जा सकती। उसके पास पृथ्वी का औरा भी था, जिसने उसकी रक्षा को बढ़ाया और आने वाली क्षति को कम किया, सक्रिय किया। फिर भी इन कारकों के बावजूद उसने अभी भी रॉक किंग के हमले को पुनर्निर्देशित करने से दस शून्य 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 से अधिक की क्षति उठाई। अगर उसने गार्जियन बॉस के हमले का सामना किया होता तो इसके परिणाम गंभीर होते। अथर्व द्वारा रॉक किंग के हमले का बचाव करने के बाद बाद वाले ने कोला पर फिर से हमला करते हुए अपनी दूसरी भुजा घुमाई। हालाँकि चूँकि अथर्व ने कोला को एक पल की शांति के लिए खरीदा था, इसलिए वह पक्षाघात के प्रभाव से उबर चुका था। वह तुरंत मुड़ा और पीछे की ओर छलांग लगाई, उसकी ढाल गार्जियन बॉस के हमले को दोष देने के लिए थी, जबकि परिणामी प्रभाव का उपयोग करते हुए खुद को रॉक किंग की ओर ले गया।
जब कोला ज़मीन पर लौटा तो वह रॉक किंग के पैरों के पास खड़ा हो गया। फिर उसने अपनी तलवार लहराई, सुनहरी रोशनी की एक लकीर बॉस के विशाल पैर में धंस गई। टियर दो स्किल डिवाइन स्ट्राइक। अचानक रॉक किंग के सिर के ऊपर भारी मात्रा में क्षति दिखाई दी। बावन चार सौ सत्तानवे। लेकिन कोला संतुष्ट नहीं थी। टियर दो डिवाइन स्ट्राइक उनका सबसे मज़बूत कौशल था और थंडर गॉड्स पावर ने उनके हमले में बिजली की क्षति को जोड़ा, फिर भी उन्होंने केवल पचास शून्य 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 से अधिक की क्षति का सामना किया। यदि वह किसी अन्य बॉस से लड़ रहा होता तो वह अस्सी शून्य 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 से अधिक का नुकसान करता। हालाँकि इस हमले के कारण कोला ने बॉस पर अपना गुस्सा स्थिर कर दिया था। हर कोई अपनी आग को रॉक किंग पर केंद्रित करें, अथर्व ने आज्ञा दी। तुरंत रंगे हुए वर्गों ने एक के बाद एक हमले शुरू किए। दुर्भाग्य से अधिकांश नुकसान विशेष रूप से उच्च नहीं थे। औसतन टीयर एक स्किल्स ने गार्जियन बॉस को लगभग चौदह शून्य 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 नुकसान ही पहुँचाया, जबकि टीयर एक खिलाड़ियों की सामान्य क्षति पाँच से छह हज़ार के बीच रही। इसके अलावा, यह थंडर गॉड्स पावर से बोनस क्षति सहित था। यह रॉक किंग का बचाव कितना ऊँचा है? मामूली नुकसान देख सभी के होश उड़ गए। उनका नुकसान और स्तर वर्तमान में भगवान के डोमेन के चरम शिखर पर है, फिर भी इस बॉस के खिलाफ उनकी क्षति दयनीय थी। द रॉक किंग की वर्तमान अधिकतम एचपी एक सौ साठ शून्य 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 थी। यह हर पाँच सेकंड में एक छह सौ शून्य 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 एचपी हर सेकंड तीन सौ बीस शून्य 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 एचपी को पुनः उत्पन्न कर सकता है। इस बीच उनकी टीम में केवल 35 डीपीएस खिलाड़ी शामिल थे। अगर हर कोई औसतन दस शून्य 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 प्रति सेकंड की क्षति का सामना करता है तो वे मुश्किल से गार्जियन बॉस को कोई वास्तविक नुकसान पहुँचा पाएँगे। सौभाग्य से उन्हें थंडर गॉड्स पावर से नुकसान में वृद्धि हुई थी। अन्यथा उन्हें इस गार्जियन बॉस को हराने की कोई उम्मीद नहीं होती। अब केवल जीरो विंग और असुर के विशेषज्ञ समझ पाए कि विभिन्न महाशक्तियों ने आखिर के लिए रॉक जायंट शिविर को क्यों बचाया था। यह सिर्फ इसलिए नहीं था कि साधारण रॉक जायंट्स को बाहर निकालना कितना चुनौतीपूर्ण था, बल्कि रॉक किंग पर धावा बोलने की कठिनाई के कारण था। हालाँकि जब एकवा रोज और अन्य टियर दो श्रेणी के खिलाड़ियों ने अपनी चाल चली तो राक्षस के सिर के ऊपर बीस शून्य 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 से अधिक की क्षति दिखाई देने लगी। कुछ हमलों में चालीस शून्य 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 से अधिक का नुकसान भी हुआ। राउंडेड हमलों की पहली लहर के बाद fire dance, shadow sword, flying shadow, rampant blade और जेंटल स्नो और अन्य टियर एक हाथापाई के खिलाड़ियों ने आखिरकार बॉस पर हमला किया। टियर दो skill successful shadow steps, tier दो स्किल ब्लेड स्टॉर्म, टियर एक टैबू स्किल फ्रोजन रिवर। जब टियर दो के खिलाड़ियों के कई कौशलों ने रॉक किंग को प्रभावित किया तो बाकी टीम हैरान रह गई। छप्पन चार सौ सत्तासी, एक सौ चौबीस छह सौ अठहत्तर, अट्ठावन शून्य तीन सात, बयालीस शून्य पाँच चार, इकतीस छह सौ पचहत्तर। रॉक किंग के सिर के ऊपर भारी मात्रा में क्षति दिखाई दी, एक के बाद एक तेजी से गार्जियन बॉस के एचपी को कम कर रहा था। फायर डांस के हमले विशेष रूप से बेतुके रूप से मजबूत थे। अकेले उसके सामान्य हमलों में प्रत्येक को तेरह शून्य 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 से अधिक का नुकसान हुआ। एक महत्वपूर्ण हिट के साथ लगभग तीस शून्य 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 का नुकसान हुआ।
जब उसने अपने कौशल का उपयोग किया तो वह आसानी से पचास शून्य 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 से अधिक की क्षति, एक सौ शून्य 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 से अधिक की क्षति से आसानी से निपट सकती थी यदि उसने एक महत्वपूर्ण हिट हासिल की। अकेले फायर डांस ने पाँच टियर एक हाथापाई खिलाड़ियों की तुलना में अधिक नुकसान पहुँचाया। बिग सिस फायर वास्तव में बहुत भयंकर है। भले ही मैं पूरी तरह से बाहर जा रहा हूँ, मैं जितना नुकसान कर सकता हूँ उसका आधा भी नहीं कर सकता। टीम की क्षति रैंकों को देखते हुए ब्लैकी की आँखें लगभग अपनी जेब से गिर गईं। दोनों टीयर दो खिलाड़ी होने के बावजूद उनके बीच इतना बड़ा फासला था। तो वह जीरो विंग के ऊपरी इलाकों में से एक है। फायर डांस की लगातार क्षति को देखते हुए बेजान थॉर्न के पास शब्द नहीं थे। सफाई सिटी और असुर के अन्य सदस्य भी इसी तरह दंग रह गए। कोल्ड वाइंड सिटी में वापस लाइफलेस थॉर्न की डीपीएस शीर्ष पर थी। अब हालाँकि उन्हें इतने सारे खिलाड़ियों का सामना करना पड़ा, जो उनके डीपीएस से कहीं आगे निकल गए। वे फायर डांस जैसे खिलाड़ी से भी मिले थे, जिसका डीपीएस बस राक्षसी था। हालाँकि उनमें से सबसे प्रभावशाली खिलाड़ी अभी भी अथर्व था। समय समय पर कोला को रॉक किंग से लड़ने में मदद करने के बावजूद वह कुल नुकसान से निपटने वाली टीम में पहले स्थान पर रहा। इसके अलावा उनके और दूसरे नंबर के फायर डांस के बीच एक बड़ा अंतर था। अपनी तलवार के आकस्मिक झूले के साथ अथर्व ने रॉक किंग को बीस शून्य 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 से अधिक का नुकसान पहुँचाया, एक महत्वपूर्ण हिट के साथ पचास शून्य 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 से अधिक। जब उसने टियर दो स्किल शैडो ब्लेड का इस्तेमाल किया तो नौ शैडो में से प्रत्येक ने साठ शून्य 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 से अधिक का नुकसान किया। जब उन्होंने फ्लेम बर्स्ट का इस्तेमाल किया तो पंद्रह हमलों में से प्रत्येक ने दो सौ शून्य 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 से अधिक की क्षति का सामना किया। इसके अलावा अथर्व के पास वह हमशक्ल था जिसे उसने फैंटम किल के साथ बुलाया था। हालाँकि डोपेलगैंगर ने अथर्व के गुणों का केवल 90 परसेंट ही इस्तेमाल किया था, फिर भी इसने फायर डांस के समान नुकसान के बारे में बताया। रॉक किंग के एचपी पर टीम ने चिप लगाना जारी रखा। कोला का प्रोटेक्शन ब्लेसिंग समाप्त होने के बाद भी और गार्डियन नाइट ने रॉक किंग के हमलों का बचाव करते हुए लगभग छब्बीस शून्य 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 का नुकसान उठाना शुरू कर दिया। वह हमलों को रोकने में अथर्व की समय पर मदद के साथ अपने एचपी को एक सुरक्षित सीमा से ऊपर रखने में सक्षम था। समय जल्दी बीत गया। जब रॉक किंग का एचपी 50 परसेंट तक गिर गया तो उसका शरीर अचानक मुड़ गया। उसके पैरों के नीचे 500 गज के दायरे वाली एक जादुई व्यू दिखाई दी और व्यू की ओर बढ़ते हुए मन के उछाल ने सभी को एक पल के लिए असहज कर दिया। एक दूसरे बाद में आसमान से क्रिम्सन उल्काओं की बारिश होने लगी। यह कदम और कोई नहीं बल्कि रॉक किंग की टीम वाइप चाल उल्का बमबारी थी। हर कोई मेरे पास इकट्ठा हो उतरते उल्काओं को देखकर अथर्व चिल्लाया। हालाँकि उनमें से कोई नहीं जानता था कि अथर्व क्या करना चाहता है, उन्होंने जैसा कहा गया था वैसा ही किया। टीम पर उल्काओं के प्रहार से ठीक पहले अथर्व ने पृथ्वी के एकमात्र सक्रिय कौशल निरपेक्ष डोमेन के प्रभामंडल को सक्रिय कर दिया। सक्रिय होने पर कौशल ने अथर्व को 10 सेकंड के लिए और उसके सहयोगियों को 50 गज के भीतर 5 सेकंड के लिए सभी क्षति के लिए प्रतिरक्षा प्रदान की। अचानक एक सुनहरी चमक ने टीम को ढक दिया। यहाँ तक कि जब दो रॉक गार्ड्स ने टर्टल डोव और ये वुमियान पर हमले किए, तब भी एमटी को कोई नुकसान नहीं हुआ।
जैसे ही ज्वलनशील उल्काओं की पहली लहर ज़मीन से टकराई, रॉक किंग के चारों ओर मशरूम के बादल उठे। ज़मीन कांप उठी मानो अरमगिदोन आ गया हो। यहाँ तक कि रॉक गार्ड्स को भी नहीं बख्शा गया क्योंकि एक उल्कापिंड ने उनमें से प्रत्येक को मारा, उनके शरीर को अनगिनत टुकड़ों में चकनाचूर कर दिया। दुर्भाग्य से रॉक गार्ड मौलिक प्राणी थे। उनके बिखर जाने के बाद भी उन्होंने जल्दी से टूटे हुए टुकड़ों को इकट्ठा किया और खुद को फिर से बना लिया। केवल जैसे ही उन्होंने सुधार किया, उल्काओं की एक और लहर उनसे टकरा गई, उन्हें एक बार फिर से चकनाचूर कर दिया। प्रत्येक उल्का लहर ने दो ग्रैंड लॉर्ड्स को लाखों का नुकसान पहुँचाया। अंत में उल्का बमबारी की चार सेकंड की अवधि के दौरान रॉक गार्ड्स के शरीर नौ बार नष्ट हो गए थे। जब धुआँ और धूल जम गई तो यह पूरी तरह से आपदा का खुलासा हुआ कि रॉक जाइंट डेरा बन गया था। बड़े पैमाने पर गड्ढों ने छावनी को बिखेर दिया। इस बीच रॉक किंग को अपने ही हमले में दस शून्य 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 एचपी से अधिक का नुकसान हुआ था। यह देखकर खिलाड़ियों के पैर लगभग छूट गए। सौभाग्य से वे अथर्व के निरपेक्ष डोमेन द्वारा संरक्षित थे। नहीं तो वे सब मर गए होते। अच्छा उल्काओं ने बॉस को एक कमज़ोर अवस्था में मजबूर कर दिया है। आपके पास जो कुछ भी है उसके साथ हमला करें, अथर्व ने आदेश दिया जब उन्होंने रॉक किंग को देखा, जो अपनी जादू समाप्त होने के बाद भी स्थिर रहे। अथर्व की आज्ञा सुनकर हर कोई जल्दी से अपने हमले के साथ फिर से शुरू हो गया। रॉक किंग को उनके पास मौजूद हर कौशल और मंत्र के साथ बमबारी कर दिया। कमज़ोर रॉक किंग की रक्षा सर्वकालिक निम्न स्तर पर थी, जिसने सभी के नुकसान को दोगुना कर दिया। चूँकि रॉक किंग गतिहीन था, इसलिए उन्हें अपने हमलों को रोकने के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं थी। रॉक किंग के सिर के ऊपर नुकसान की एक श्रृंखला दिखाई दी, जो उसके एचपी को बहते पानी की तरह बहा रही थी। एक मिनट से भी कम समय में रॉक किंग का एचपी 20 परसेंट तक गिर गया, जिस बिंदु पर गार्जियन बॉस खड़े हो गए और गुस्से में चिल्लाए। कई टुकड़ों के गिरने से पहले उसके शरीर में दरारें पड़ गईं। इसके बाद इन टुकड़ों से लॉर्ड रैंक रॉक जायंट्स का निर्माण हुआ, ठीक उसी संख्या में जैसे टीम के खिलाड़ी पचास। इस अचानक परिवर्तन ने रॉक किंग के एचपी को भी 10 परसेंट तक कम कर दिया, लेकिन यह एक रक्षात्मक स्थिति में प्रवेश कर गया, जिससे इसकी रक्षा में काफ़ी वृद्धि हुई। अब टीम के सदस्यों के हमलों ने मूल रूप से उनके द्वारा किए गए 20 परसेंट से कम का निपटारा किया। यह रॉक किंग की अन्य टीम वाइप चाल, लाइफ डिवीज़न थी। यदि खिलाड़ी समय पर लॉर्ड रैंक वाले रॉक जायंट्स को नहीं हरा सके तो इन रॉक जायंट्स को फिर से अवशोषित कर लिया जाएगा और रॉक किंग के एचपी को बहाल कर दिया जाएगा। प्रत्येक रॉक जायंट अपने एचपी के एक परसेंट के लिए गार्जियन बॉस को ठीक कर देगा। इस बीच अगर रॉक किंग का एचपी 50 परसेंट तक ठीक हो जाता है तो यह उल्का बमबारी का फिर से उपयोग करेगा। घटनाओं के इस मोड़ पर टीम ने लगभग निराशा में दम तोड़ दिया। उन्हें निराशा में पूरी तरह से गिरने से रोकने वाली एकमात्र बात यह थी कि 50 लॉर्ड रैंक वाले रॉक जायंट्स में से प्रत्येक के पास केवल नौ शून्य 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 एचपी था। थंडर डोमेन से 30 परसेंट दमन को शामिल करने के बाद प्रत्येक रॉक जायंट के पास केवल सात दो सौ शून्य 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 एचपी था। हालाँकि अथर्व ने इस पल के लिए काफ़ी पहले से तैयारी कर ली थी। निश्चिंत होकर उन्होंने आदेश दिया, कोला, भीड़ को उत्तेजित करो। ब्लैकी कोला को प्रकाश का संरक्षक दो।
बड़े पैमाने पर विनाश मंत्र वाले सभी उनका उपयोग करो। आदेश सुनकर कोला राक्षस भीड़ में धराशायी हो गया और टीयर दो एओई तांट पनिशिंग लाइट का इस्तेमाल किया। तुरंत सभी पचास रॉक जायंट्स ने कोला पर अपनी निगाहें टिका दी। उसी समय ब्लैकी ने गार्जियन ऑफ़ लाइट को कास्ट किया, जिसने गार्जियन नाइट को सभी जादुई क्षति से बचा लिया और आने वाली शारीरिक क्षति को 80 परसेंट तक कम कर दिया। उसी समय कौशल ने कोला को 20 सेकंड के लिए हर सेकंड अपने एचपी के 5 परसेंट के लिए चंगा किया। कोला के डिफेंस और गार्जियन ऑफ़ लाइट के डैमेज रिडक्शन के साथ उसने लेवल 60 लॉर्ड्स के हमलों से लगभग 300 डैमेज ही लिया। यहाँ तक कि जब उन्हें एक सीधा प्रहार मिला तो उन्होंने केवल एक शून्य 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 का नुकसान उठाया। गार्जियन ऑफ़ लाइट के उपचार के साथ उन्होंने रॉक जायंट्स के हमलों को आसानी से सहन किया। कोला द्वारा टीयर एक भक्ति का उपयोग करने के बाद एक और एओई ताना, अथर्व, ब्लैकी, एक्वा रोज, एल्यूरिंग समर और झाओ युएरू ने एक साथ अपने बड़े पैमाने पर विनाश के मंत्र डाले। उस पर कई मंत्र बरसने के बावजूद कोला को कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन रॉक जायंट्स के लिए ऐसा नहीं कहा जा सकता था। जब तक हर बड़े पैमाने पर विनाश का जादू समाप्त हुआ, तब तक पचास रॉक दिग्गज नहीं रहे। एक बार जब टीम ने रॉक जायंट्स का सफाया कर दिया तो रॉक किंग को अपनी रक्षात्मक स्थिति से बाहर कर दिया गया और 20 सेकंड की कमज़ोर अवधि को बनाए रखा। आपके पास जो कुछ भी है उसके साथ हमला करें। इसे दूसरी बार विभाजित न होने दें, अथर्व चिल्लाया। Shadow blade, phantom kill, no dragon slash, dragon सांस। जैसा कि अथर्व ने इन कौशलों को क्रियान्वित किया, उसने जीवन शक्ति की 20 इकाइयों का त्याग किया और सबसे मज़बूत दिव्य प्रोविडेंस को सक्रिय किया। जब रॉक किंग का एचपी एक शून्य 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 से नीचे गिर गया तो उसने फ्लेम बर्स्ट का अनुसरण किया। अंत में रॉक किंग के एचपी के अंतिम स्ट्रैंड को नष्ट करने के लिए उसे केवल तीन हिट की ज़रूरत थी। हम जीत गए। बॉस अंत में मर चुका है। जब उन्होंने रॉक किंग को मलबे के ढेर में गिरते हुए देखा तो जीरो विंग उत्साह से चिल्ला उठे। द रॉक किंग की मृत्यु, इसका मतलब था कि वे अब रॉक जाइंट कैंप के मालिक हैं। अब जब उन्होंने थंडर द्वीप के दो राक्षस शिविरों को सुरक्षित कर लिया था तो वे द्वीप के मुख्य शासकों में से एक बनकर थंडर द्वीप पर लगभग एक आठवें अधिकार को सुरक्षित कर लेंगे। जब रॉक किंग की लाश गायब होने लगी तो उसमें से प्रकाश का एक स्तंभ उठा और आकाश में चला गया। यहाँ तक कि थंडर द्वीप के बाहर के खिलाड़ी भी सुनहरे प्रकाश के स्तंभ को देख सकते थे। वहाँ पर क्या हो रहा है? उस प्रकाश स्तंभ के साथ क्या हो रहा है? ऐसा लगता है कि प्रकाश स्तंभ रॉक जाइंट शिविर की दिशा से आ रहा है। जल्दी हमारे स्काउट्स क्षेत्र की जाँच करें। थंडर द्वीप के बाहर और बाहर के खिलाड़ी लगभग एक साथ सुनहरे प्रकाश स्तंभ की ओर मुड़े। जब विभिन्न महाशक्तियों के पर्यवेक्षकों ने रॉक जायंट शिविर में स्थिति को खोजने के लिए अपने जादुई दर्पणों को समायोजित किया तो उन्होंने जो देखा वह उन्हें चकित कर गया। विभिन्न महाशक्तियों द्वारा छोड़े गए शिविर में केवल दो रॉक गार्ड जीवित रह गए थे। पुरातन प्रजाति रॉक किंग कहीं नहीं देखा गया था। रॉक किंग क्यों चला गया? हो सकता है। असंभव। वे इसे केवल पचास लोगों के साथ कैसे हरा सकते हैं?
हालाँकि कोई भी खुद को यह विश्वास नहीं दिला सकता था कि जीरो विंग केवल 50 खिलाड़ियों के साथ रॉक किंग को हराने में कामयाब रहा था। उन्हें गार्डियन बॉस के विशाल आंकड़े का कोई संकेत नहीं मिला, भले ही उन्होंने छावनी की कितनी भी तलाशी ली हो। छावनी में एकमात्र उल्लेखनीय चीज मलबे के ढेर से निकला हुआ स्वर्ण स्तंभ था। इसके साथ उनके पास इस तथ्य को स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था कि जीरो विंग की 50 सदस्यीय टीम ने रॉक जाइंट कैंप को सुरक्षित कर लिया था। विभिन्न पर्यवेक्षकों ने द्वीप पर अपने वरिष्ठों को जो कुछ देखा उसकी सूचना दी। क्या वह कैसे संभव है? जीरो विंग हमारे आने से पहले एक दूसरा पड़ाव सुरक्षित करने में कामयाब रहा। बस उन्होंने क्या किया? हालाँकि जीरो विंग की समाशोधन गति ने उन्हें आश्चर्यचकित कर दिया, फिर भी वे आश्वस्त थे कि जीरो विंग के रॉक किंग को हराने के करीब होने से पहले वे अपने दूसरे पड़ाव का दावा कर सकते थे। तब वे थोड़े से प्रयास से अपना तीसरा पड़ाव सुरक्षित कर सकेंगे। आखिरकार वहां के गार्जियन बॉस को आसानी से नहीं हराया जा सकता था, खासकर पचास खिलाड़ियों की टीम के साथ नहीं। जीरो विंग ने न केवल आंतरिक और बाहरी क्षेत्रों में राक्षसों को साफ करने का प्रबंधन किया, बल्कि इसने रॉक किंग को जल्दी हरा दिया। यह परिणाम उनकी अपेक्षाओं को पार कर गया। जब फीनिक्स रेन को यह चौंकाने वाली खबर मिली तो वह भी हैरान रह गईं। वे वास्तव में सफल हुए। फीनिक्स रेन ने रॉक किंग के अवशेषों को अवर्णनीय झटके के साथ देखा। प्रतियोगिता के इस बिंदु पर विभिन्न महाशक्तियों ने अपने दूसरे पड़ाव का दावा करना लगभग समाप्त कर दिया था और उनके पास उसके और जीरो विंग की तुलना में कहीं अधिक खिलाड़ी थे। हालाँकि इन महाशक्तियों के पास और भी कई खिलाड़ी थे जो उसने और जीरो विंग ने किए थे। यदि उनकी जनशक्ति की कमी और नाइन ड्रैगन्स एम्परर के शुरुआती हस्तक्षेप के लिए नहीं, तो वे केवल दो पड़ावों से अधिक सुरक्षित कर सकते थे। फीनिक्स रेन की टीम की प्रतिक्रियाओं के विपरीत नाइन ड्रैगन्स एम्परर के खिलाड़ियों ने खबर सुनते ही उदास भाव धारण कर लिए। उन्होंने इतनी जल्दी बॉस को कैसे हरा दिया? क्या रॉक किंग वास्तव में एक आसान छापा था? सही, यह होना ही चाहिए, नहीं तो जीरो विंग की पचास सदस्यीय टीम ने हमसे ज्यादा तेजी से एक पड़ाव को कैसे साफ किया होता। जब नौ ड्रैगन सम्राट की टीम के सदस्यों ने दूर के प्रकाश स्तंभ को देखा तो उन्हें ईर्ष्या हुई। कड़ा संघर्ष करने के बावजूद वे अभी तक शिविर के भीतरी क्षेत्र में मौजूद राक्षसों को बाहर नहीं निकाल पाए थे। दूसरी ओर छावनी के भीतरी क्षेत्र पर छापे मारने की तुलना में बहुत बाद में शुरू करने के बावजूद जीरो विंग की टीम ने पहले ही रॉक किंग को हरा दिया, जो एक ग्रैंड लॉर्ड रैंक वाली पुरातन प्रजाति थी। धत तेरी की, चीजें इस तरह कैसे समाप्त हुईं? लोनली कैसल की आंखें क्रोध और ईर्ष्या से रक्तरंजित थीं। अगर उसे पता होता कि ऐसा कुछ होगा तो वह नाइन ड्रैगन्स एम्परर के साथ सहयोग करने के लिए कभी राजी नहीं होता। हालाँकि उन्हें फीनिक्स रेन से कोई वित्तीय सहायता नहीं मिलेगी, लेकिन उन्होंने कम से कम थंडर द्वीप पर एक अस्थायी टेलीपोर्टेशन व्यू प्राप्त किया होगा। टेलीपोर्टेशन एरे के साथ फर्मामेंट अपने नौसैनिक बलों के विकास को आगे बढ़ाने में सक्षम होगा और अन्य प्रथम श्रेणी के नौसैनिक संघों को पार करने का अवसर प्राप्त करेगा। अब वह अवसर चला गया था। मंडप मास्टर, यह परेशानी होगी।
अब जब फीनिक्स रेन ने दो मॉन्स्टर छावनियों को सुरक्षित कर लिया है तो ग्रेट पवेलियन मास्टर उसका साथ देगा, मार्शल ड्रैगन ने प्रकाश स्तंभ को गंभीर रूप देते हुए कहा। यदि फीनिक्स रेन ने केवल एक राक्षस शिविर को सुरक्षित किया होता तो वे अभी भी कम या ज़्यादा उसके साथ प्रतिस्पर्धा कर सकते थे, लेकिन अगर उसने दो छावनी हासिल की तो वे अपना लाभ खो देंगे। न केवल वह अपने साथ सहयोग करने के लिए और अधिक बड़ी मंडलियों को मना सकती थी, बल्कि अगली प्रतियोगिता के दौरान वह संघ के बुज़ुर्गों का समर्थन भी हासिल कर सकती थी। फीनिक्स रेन के पास जीरो विंग जैसा शक्तिशाली सहयोगी भी था। फीनिक्स रेन न केवल अगली थंडर आइलैंड प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए और अधिक खिलाड़ियों को लाने में सक्षम होगी, बल्कि उसके पास कई और शक्तिशाली विशेषज्ञ भी होंगे जो उसका समर्थन करेंगे। Zero wing nine dragons emperor के भीतर हत्या का इरादा जाग उठा। तुरंत उसने आदेश दिया, लड़ाई के बाद बीस्ट सम्राट को सूचित करें कि मैं उसका पूरा समर्थन करूँगा। लेकिन मेरी एक शर्त है। मैं चाहता हूँ कि जीरो विंग को भगवान के डोमेन से हटा दिया जाए। यह गिल्ड एल्डर्स इस मामले के बारे में अपनी राय देने की संभावना रखते हैं। आखिरकार जीरो विंग फीनिक्स रेन के समान नाव में है। यदि हम सार्वजनिक रूप से जीरो विंग से निपटने के लिए ड्रैगन फीनिक्स मंडप की ताकत का उपयोग करते हैं। मार्शल ड्रैगन ने नाइन ड्रैगन्स एम्परर के चिलिंग टोन को सुनकर चिंतित होकर कहा, उन्हें करने दो। जब तक फीनिक्स रेन जीरो विंग का समर्थन खो देता है, हमारे पास आगे संघर्ष करने का मौका होगा। नौ ड्रैगन सम्राट ने कहा, निर्धारित किया। उसकी आवाज़ ने हत्या के इरादे को विकीर्ण कर दिया। उन्होंने हमेशा जीरो विंग को फीनिक्स रेन के शतरंज के टुकड़ों में से एक माना था और कभी भी गिल्ड पर कोई महत्व नहीं रखा था। अब वह पूरी तरह से समझ गया था कि जीरो विंग कोई शतरंज का मोहरा नहीं था। इसके बजाय यह फीनिक्स रेन की जीवन रक्षक थी। ग्रेट पैवेलियन मास्टर पद के लिए प्रतियोगिता से जल्दी या बाद में उसे हटा दिया जाएगा यदि उसने अपनी प्रतिष्ठा की अवहेलना नहीं की और शून्य विंग को नष्ट कर दिया, जबकि यह अभी भी विकसित हो रहा था। भले ही उन्हें ग्रेट पैवेलियन मास्टर की नाराजगी अर्जित करनी पड़े, उन्होंने जीरो विंग को पूरी तरह से नष्ट करने का दृढ़ निश्चय किया। समझा, मार्शल ड्रैगन ने नाइन ड्रैगन्स एम्परर के दृढ़ संकल्प को सदमे में देखा। नौ ड्रैगन सम्राट आमतौर पर केवल सुपर गिल्ड्स और सुपर फर्स्ट्रेट गिल्ड्स पर इतना बड़ा महत्व रखते थे, फिर भी वह अब जीरो विंग के लिए ऐसा ही कर रहे थे। वास्तव में यह पहली बार था जब उसने नौ ड्रैगन सम्राट को दुश्मन को हराने के लिए इतनी लंबाई तक जाने को तैयार देखा था। जीरो विंग के सदस्यों को एक सिस्टम नोटिफिकेशन प्राप्त हुआ, जबकि विभिन्न महाशक्तियाँ रॉक जायंट शिविर के सफल कब्जे से चौंक गईं। सिस्टम बधाई हो। आपने 100 से कम लोगों के साथ रॉक किंग को हरा दिया है। पंद्रह थंडर आइलैंड प्रतिष्ठा और 800 थंडर आइलैंड कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स को पुरस्कृत करना। सिस्टम बधाई हो। आपने थंडर द्वीप के लिए पहले संघर्ष के दौरान रॉक किंग को हरा दिया है। 20 फ्री मास्टरी पॉइंट्स, 5 लीगेसी स्किल पॉइंट्स और 1000 थंडर आइलैंड कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स को पुरस्कृत करना। तीन को चौंकाते हुए दो सिस्टम नोटिफिकेशन लगातार दिखाई दिए। जबकि वे थंडर द्वीप के योगदान बिंदुओं के मूल्य को नहीं जानते होंगे, वे मास्टरी पॉइंट्स और लिगेसी स्किल पॉइंट्स के महत्व को जानते थे। जब किसी के पास पर्याप्त मास्टरी पॉइंट होंगे तो उनका बेस डैमेज बढ़ जाएगा। लिगेसी स्किल पॉइंट्स के लिए खिलाड़ियों को आमतौर पर कुछ प्राप्त होते हैं जब वे समतल हो जाते हैं। उन्हें अभी अभी मिले पाँच अंकों के साथ वे आसानी से एक अतिरिक्त टियर एक लीगेसी स्किल सीख सकते हैं।
यदि वे कुछ और अंक प्राप्त करते हैं तो वे टियर दो विरासत कौशल भी सीख सकते हैं, जिससे उनकी युद्ध शक्ति बहुत बढ़ जाती है। यह सच था कि अथर्व के नेतृत्व ने उन्हें इस बार इतनी आसानी से रॉक किंग को हराने की अनुमति दी थी, लेकिन एक और कारण यह था कि टीम के कुछ खिलाड़ियों के पास टियर दो कौशल थे, जिससे उनकी टीम की समग्र क्षति रॉक किंग की लड़ाई से उबरने से अधिक हो गई। सिस्टम नोटिफिकेशन समाप्त होने के बाद छावनी के केंद्र से उठने वाला प्रकाश स्तंभ धीरे धीरे विलुप्त होने लगा। फिर आकाश से विभिन्न आकृतियों और रंगों की चमकदार वस्तुएँ बरसने लगीं, जिससे एक छोटा पहाड़ बन गया जहाँ पहले रॉक किंग की लाश पड़ी थी। शानदार चमक और शक्तिशाली आभा से विकीर्ण वस्तुओं का पहाड़ टीम के सदस्यों के दिलों को छू गया। थंडर आइलैंड के तीन महान मालिकों की पहली हत्या का इनाम ज़बरदस्त है। अथर्व भी काफ़ी हैरान था। हालाँकि उसे उम्मीद थी कि रॉक किंग की लूट असाधारण होगी, लेकिन उसने इतनी उम्मीद नहीं की थी। यहाँ लूट की मात्रा पहले से ही समान स्तर की तीन या चार ग्रैंड लॉर्ड रैंक वाली पुरातन प्रजातियों को मारने से लूट का मुकाबला कर सकती है। द रॉक किंग की लूट से केवल अथर्व और उसकी टीम को ही झटका नहीं लगा। यहाँ तक कि द्वीप के बाहर से पड़ाव देख रहे खिलाड़ियों के भी पसीने छूट गए जब उन्होंने वस्तुओं के छोटे पहाड़ को देखा। क्या रॉक किंग केवल एक पुरातन प्रजाति नहीं है? इसने इतनी सारी चीज़ें क्यों गिराईं? ऐसा लगता है कि 150 से अधिक आइटम होने चाहिए। अगर मेरे पास वह लूट होती तो मैं उन्हें बेचकर रातों रात बहुत पैसा कमा सकता था। रॉक जायंट की लूट को देखकर सभी को ज़ीरो विंग से गहरी जलन महसूस हुई। द रॉक किंग एक स्तर साठ था, ग्रैंड लॉर्ड ने पुरातन प्रजातियों को स्थान दिया। सबसे आम वस्तु कम होगी कम से कम स्तर 50 प्लस फाइन गोल्ड उपकरण। यदि कोई भाग्यशाली होता तो वह स्तर 50 प्लस डार्क गोल्ड इक्विपमेंट को भी गिरा सकता था। यहाँ तक कि सुपर गिल्ड्स और सुपर फ़र्स्ट रेट गिल्ड्स के विशेषज्ञ भी डार्क गोल्ड इक्विपमेंट का उल्लेख नहीं करने के लिए level 50 plus fine gold equipment पर लार टपकाएँगे। महाकाव्य वस्तुएँ बहुत दुर्लभ थीं। महाशक्तियों के चोटी के विशेषज्ञों के पास भी ज़रूरी नहीं था। एक नज़र में वे लूट के बीच तीस से अधिक हथियार और उपकरण के टुकड़े देख सकते थे। कोई कल्पना कर सकता है कि वह लघु पर्वत कितना मूल्यवान था। विभिन्न महाशक्तियों के विशेषज्ञ स्तर 50 के बहुत करीब थे और स्तर 50 बड़े पैमाने पर टीम दंगन के लिए स्तर 50 शीर्ष स्तरीय उपकरण एकत्र करने की तत्काल कोशिश कर रहे थे। अब जब जीरो विंग के पास ये सभी हथियार और उपकरण थे तो बड़े पैमाने पर टीम दंगन पर छापा मारने पर यह अन्य गिल्डों पर एक निश्चित लाभ प्राप्त करेगा। इस बीच रॉक जाइंट शिविर में अथर्व ने अपने सदमे से उबरने के बाद लूट की व्यवस्था करना शुरू कर दिया। उन्होंने शेष दो रॉक गार्ड्स को टर्टल डोव, ये वुमियान और आने वाले टीयर दो एनपीसी के लिए छोड़ दिया। हालाँकि रॉक गार्ड्स विशिष्ट ग्रैंड लॉर्ड्स थे, वे अब दो एमटी के लिए छावनी के जादू सरणी के दमन के तहत खतरा नहीं थे। अभी कुछ ही देर हुई थी कि वे गिर पड़े। जब तक दो रॉक गार्ड्स की मौत हुई, तब तक अथर्व ने लूट की पूरी प्रक्रिया पूरी कर ली थी। रॉक किंग की लूट की प्रचुरता अथर्व की अपेक्षाओं से बहुत अधिक थी। कुल मिलाकर रॉक किंग ने एक सौ तिरासी आइटम गिराए थे। उनमें से पचपन अत्यंत दुर्लभ सामग्रियाँ थीं, इकहत्तर विभिन्न प्रकार के रत्न थे, चौबीस मैजिक स्क्रॉल थे और बत्तीस हथियार और उपकरण के टुकड़े थे। हथियारों और उपकरणों में सबसे घटिया लेवल 50 फाइन गोल्ड रैंक था, जबकि सबसे अच्छे आइटम तीन लेवल 55 डार्क गोल्ड वेपन थे। इनमें से प्रत्येक हथियार बाज़ार में आसानी से एक हज़ार से अधिक सोना ला सकता है।
हालाँकि अथर्व को जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा हैरान किया, वह थी ब्रेकर सेट के तीन टुकड़े, एक level 55 dark gold set equipment. Breaker set berserker class के लिए आठ टुकड़ा सेट उपकरण था। आमतौर पर यह केवल super large scale team dungeons में गिरा। अथर्व ने कभी नहीं सोचा था कि रॉक किंग लेवल 55 डार्क गोल्ड सेट इक्विपमेंट को गिरा देगा। इसके अलावा ब्रेकर सेट एक अद्वितीय डार्क गोल्ड सेट उपकरण था। यदि खिलाड़ी सेट के दो या अधिक टुकड़े एकत्र करते हैं तो सेट के स्तर की आवश्यकता पाँच स्तरों से कम हो जाएगी। इसका मतलब था कि लेवल 50 के खिलाड़ी आइटम तैयार कर सकते हैं। बुनियादी विशेषताओं के संदर्भ में ब्रेकर सेट के अलग अलग टुकड़े स्तर 50 एपिक उपकरण की तुलना में केवल थोड़े कमज़ोर थे। गार्जियन बॉस ने एपिक ग्रोथ टाइप इक्विपमेंट का एक टुकड़ा भी गिराया था जिसे सोल रॉक कहा जाता है। सोल रोब एक विशिष्ट वर्ग तक ही सीमित नहीं था, हालाँकि इसके कौशल और गुण चिकित्सकों के लिए अनुकूल थे। सुसज्जित होने पर वस्त्र पहनने वाले के हीलिंग मंत्र की शक्ति को पाँच परसेंट बढ़ा देता है। बागे ने निष्क्रिय कौशल, आत्मा में उतार चढ़ाव की भी पेशकश की। यह निष्क्रिय कौशल युद्ध में भी पहनने वाले के मन को ठीक कर देगा। यह कौशल युद्ध के दौरान एक चिरस्थायी मान रिकवरी पोषण के समान था। इस कौशल के साथ एक मरहम लगाने वाला मैना की चिंता किए बिना अपने सहयोगियों का समर्थन कर सकता है। जब अथर्व ने टीम के साथ सोल रॉब के एट्रीब्यूट पैनल को साझा किया तो वह एक तरह से हांफने लगा। खेल के शुरुआती चरणों के दौरान खिलाड़ियों ने अपने मन पर ज़्यादा महत्व नहीं दिया, लेकिन जैसे जैसे वे उच्च स्तर पर पहुँचे, उनके कौशल और मंत्र दोनों मात्रा और गुणवत्ता में वृद्धि हुई। नतीजतन उनकी मन की खपत में भी वृद्धि हुई। एक कौशल या मंत्र जितना उच्च स्तर का होता है, वह उतना ही अधिक मन का उपभोग करता है। इसलिए यदि खिलाड़ी बॉस पर छापा मारना चाहते हैं तो सोल रॉब एक आवश्यक वस्तु थी, जिसके बाद अथर्व ने सोल रोब को वायलेट क्लाउड को सौंप दिया। चाहे खिलाड़ी अन्य खिलाड़ियों या राक्षसों के खिलाफ हों, एक टीम पर एक शक्तिशाली उपचारक का अत्यधिक महत्व था। वायलेट क्लाउड को बागे देना निस्संदेह सबसे बुद्धिमानी भरा निर्णय था। इससे न केवल उसकी चिकित्सा में सुधार होगा, बल्कि उसे अपने मन को प्रबंधित करने में भी आसानी होगी। मंत्र चुनते समय उसके पास अधिक छूट होगी और टीम की उत्तरजीविता को अधिकतम कर सकती है। हालाँकि रॉक किंग द्वारा गिराई गई आखिरी वस्तु ही एकमात्र ऐसी वस्तु थी जिसने वास्तव में अथर्व का ध्यान आकर्षित किया। The magic workshop design. एक पल के लिए अथर्व को यह भी आश्चर्य हुआ कि क्या वह मतिभ्रम कर रहा है, क्योंकि वह अपने हाथों में मोटे, धूल भरे ठुमके को देख रहा था। मैजिक वर्कशॉप उन तीन प्रमुख इमारतों में से एक थी, जिनका निर्माण खिलाड़ी गिल्ड निवास में कर सकते थे, लेकिन अतीत में केवल कुछ ही गिल्डों ने स्वयं के लिए एक का निर्माण किया था। पहला कारण मैजिक वर्कशॉप डिज़ाइन का कम ड्रॉप रेट था। आमतौर पर केवल 60 प्लस स्तर के मिथिक फ़ील्ड बॉस के पास डिज़ाइन को छोड़ने का एक मौका था। दुर्भाग्य से पौराणिक राक्षस खेतों में बहुत दुर्लभ थे। दूसरा कारण निर्माण सामग्री थी। मैजिक वर्कशॉप के निर्माण की मुख्य सामग्री अविश्वसनीय रूप से दुर्लभ और कीमती थी। सूची में सेवन ल्यूमिनरी क्रिस्टल भी शामिल हैं। डिज़ाइन के लिए 200 इकाइयों की आवश्यकता होती है। यह चार से 607 चमकदार क्रिस्टल के बराबर था। यही कारण है कि डिज़ाइन प्राप्त करने के बाद भी अधिकांश संघ भवन निर्माण के लिए तैयार नहीं थे। इतने सारे सात प्रकाशमान क्रिस्टलों के साथ कोई अपेक्षाकृत बड़ा माइंड स्पेस स्थापित कर सकता है।
हालाँकि मैजिक वर्कशॉप का निर्माण करने वाले गिल्ड ने यह साबित कर दिया था कि जितनी जल्दी वे ऐसा करेंगे, उतना ही गिल्ड के विकास के लिए फायदेमंद होगा। मैजिक वर्कशॉप का व्यापक उपयोग था। उनमें से प्रमुख मैजिक स्क्रॉल प्रोडक्शन था। बाजार पर मैजिक स्क्रॉल आमतौर पर हमले, बचाव या स्क्रॉल को बुलाने के लिए थे। इस बीच मैजिक वर्कशॉप सपोर्ट स्क्रॉल का उत्पादन कर सकती है। ये स्क्रॉल टियरलेस थे और खिलाड़ियों के शौकीन मंत्र और कौशल के समान थे। केवल शौकीनों ने खिलाड़ियों की बुनियादी विशेषताओं, जादू प्रतिरोध या रक्षा में वृद्धि नहीं की। इसके बजाय शौकीन प्रकृति में अधिक आंतरिक के पहलुओं में सुधार करते हैं। उदाहरण के लिए खिलाड़ी दूर तक देख सकते थे, स्पष्ट सुन सकते थे और तेजी से प्रतिक्रिया कर सकते थे। इन शौकीनों ने खिलाड़ियों को अपनी ताकत का अधिक प्रदर्शन करने की अनुमति दी, गुप्त रूप से उन्हें मजबूत बनने में मदद की। यह एक शोधन क्षेत्र के विशेषज्ञ और एक साधारण विशेषज्ञ के बीच के अंतर के समान था। यहाँ तक कि अगर दोनों खिलाड़ियों के मूल गुण समान थे तो भी उनकी युद्ध शक्ति काफी भिन्न थी। समर्थन स्क्रॉल दो मुख्य श्रेणियों में आते हैं, व्यक्तिगत समर्थन और टीम समर्थन। नक्शों की खोज और कालकोठरी पर छापा मारने के दौरान वे बेहद उपयोगी थे। दुर्भाग्य से खिलाड़ियों को उनके लिए स्क्रॉल बनाने के लिए मैजिक वर्कशॉप के एनपीसी का भुगतान करने से पहले आवश्यक सामग्री इकट्ठा करने की आवश्यकता थी। लेकिन समर्थन स्क्रॉल प्राप्त करने के बाद खिलाड़ियों की समतल गति और उत्तरजीविता में काफी सुधार होगा। ये स्क्रॉल प्रभावशीलता मैजिक वर्कशॉप के रैंक पर निर्भर थी। मैजिक वर्कशॉप का रैंक जितना ऊंचा होगा, वह व्यापक किस्म के और मजबूत सपोर्ट स्क्रॉल तैयार करेगा। हालांकि मैजिक वर्कशॉप को अपग्रेड करना आसान नहीं था। यह एक और कारण था कि संघों को जल्द से जल्द भवन का निर्माण करने की सिफारिश की गई थी। अतीत में एक अफवाह फैलाई गई थी कि सात स्टार मैजिक वर्कशॉप से सपोर्ट स्क्रॉल एक साधारण विशेषज्ञ को समान स्तर पर एक शोधन क्षेत्र विशेषज्ञ के साथ प्रतिस्पर्धा करने की अस्थायी क्षमता प्रदान करेगा। हालांकि अथर्व ने कभी किसी गिल्ड को अपनी मैजिक वर्कशॉप को सेवन स्टार में सफलतापूर्वक अपग्रेड करते हुए नहीं देखा या सुना था। उसने जो उच्चतम रैंक देखी थी वह एक पांच सितारा मैजिक वर्कशॉप थी। फिर भी एक पांच सितारा मैजिक वर्कशॉप गिल्ड के सदस्यों की ताकत को कई गुना बढ़ा सकती है। डिजाइन प्राप्त करने के बाद अपनी जादू कार्यशालाओं का निर्माण करने में झिझकने वाले पहले दर्जे के कई संघों ने अपने निर्णयों पर खेद व्यक्त किया था। के बाद उसे अपने बैग में रख लिया, इस डर से कि वह इसे गलती से खो देगा। रॉक जायंट शिविर से निपटने के बाद अथर्व ने किसी अन्य शिविर पर हमला करने का प्रयास नहीं किया। प्रतियोगिता समाप्त होने की प्रतीक्षा करते हुए उन्होंने बस रॉक जायंट कैंप की रखवाली की। उनके पास बस इतना समय नहीं था कि वे एक और छावनी पर छापा मार सकें, और थंडर गॉड्स पावर अभी भी कूलडाउन पर था। उनकी सहायता के लिए थंडर गॉड्स चांस स्किल के बिना उनकी पचास सदस्यीय टीम को एक साधारण राक्षस के शिविर पर छापा मारने में बहुत लंबा समय लगेगा। बाकी बचे हुए पड़ाव का उल्लेख नहीं करना चाहिए, जिसमें एक ग्रैंड लॉर्ड ने पुरातन प्रजाति को एक संरक्षक बॉस के रूप में स्थान दिया था। इस बीच पवित्र मंदिर, जिसने अपने तीसरे पड़ाव पर छापा मारा, को एक अप्रत्याशित समस्या का सामना करना पड़ा। छापे के आधे रास्ते में मिरेकल ने पवित्र मंदिर पर हमला किया और छावनी को चुरा लिया। थंडर द्वीप पर केवल दो गिल्डों में से एक बन गया, जिसने तीन राक्षस शिविरों को सुरक्षित किया। हाँ हाँ हाँ। उनके अहंकार के बावजूद पवित्र मंदिर के कमीने हमारे जैसे ही केवल दो पड़ावों के साथ समाप्त हो गए। यह खबर सुनकर ब्लैकी हंसे बिना नहीं रह सका।
बाकी टीम ने सिर हिलाया और अपनी सहमति व्यक्त की। पवित्र मंदिर ने जीरो विंग को हे दृष्टि से देखा था और उनकी वार्ताओं में शून्य गंभीरता प्रदर्शित की थी। यह कहना झूठ होगा कि उनका अपमान नहीं किया गया था, हालाँकि पवित्र मंदिर दुश्मन नहीं था, फिर भी वे सुपर गिल्ड की हार से खुश थे। जबकि जीरो विंग के सदस्यों ने बातचीत की, सिस्टम ने अंतः खिलाड़ियों को सूचित किया कि थंडर द्वीप पर प्रतियोगिता समाप्त हो गई है। उसी समय थंडर द्वीप के चारों ओर का जादुई अवरोध गायब हो गया। द्वीप पर सभी को तब प्रतियोगिता क्षेत्र से थंडर टाउन में भेज दिया गया था। फिर भी थंडर टाउन में पहुँचने के बाद भी किसी ने आराम करने के कोई संकेत नहीं दिखाए। इसके बजाय उन्होंने टाउन प्लाजा के केंद्र में बड़े पत्थर के स्मारक की ओर अपना रुख किया। थंडर आइलैंड प्रतियोगिता समाप्त होने के बाद सिस्टम विभिन्न प्रतिभागियों को उनके प्रदर्शन के आधार पर रैंक करेगा। रैंक तब द्वीप पर प्रत्येक शक्ति की स्थिति और अधिकार का निर्धारण करेगा। इसलिए शामिल सभी ऊपरी सोपानक अविश्वसनीय रूप से घबराए हुए थे। त्वरित देखो, सिस्टम रैंक जारी कर रहा है। धीरे धीरे पत्थर के स्मारक पर शब्द आने लगे। मुझे आश्चर्य है कि प्रथम स्थान किसे मिलेगा। मैंने सुना है कि प्रथम स्थान पर थंडर द्वीप पर एकमात्र बड़े शिपयार्ड को नियंत्रित करने के लिए मिलता है। जो कोई भी उस शिपयार्ड को प्राप्त करेगा उसके लिए निश्चित रूप से मृत्यु के सागर में विकास करना आसान होगा। यह सही है। मैंने सुना है कि थंडर द्वीप पर बड़ा शिपयार्ड अद्वितीय स्पीडबोट और मालवाहक जहाजों का उत्पादन कर सकता है। शिपयार्ड प्राप्त करने वाला कोई भी व्यक्ति आसानी से अपने नौसैनिक बलों का विस्तार करने में सक्षम होगा। शीर्ष पाँच रैंकों के लिए सभी पुरस्कार बहुत अच्छे हैं। शीर्ष पाँच गिल्ड एक बड़े मरम्मत यार्ड पर अधिकार साझा करेंगे, जिससे उन्हें जहाज की मरम्मत की आसान पहुँच मिलेगी। जैसे ही पत्थर के स्मारक पर शब्द दिखाई देने लगे, प्लाजा में खिलाड़ी और थंडर द्वीप के बाहर इंतजार कर रहे उत्साह के साथ देखा। यहाँ तक कि खिलाड़ी जो विभिन्न महाशक्तियों से संबंधित नहीं थे, वे भी रैंकिंग पर ध्यान दे रहे थे क्योंकि सूची में शामिल शक्तियां कुछ समय के लिए थंडर द्वीप के नियंत्रण में होंगी। यदि किसी का सत्तारूढ़ महाशक्तियों के साथ एक चट्टानी संबंध था, तो उन्हें अगली प्रतियोगिता तक थंडर द्वीप और मौत के सागर से बचना होगा। नौसैनिक युद्ध में एक जहाज को नुकसान से बचाना अविश्वसनीय रूप से कठिन था और जैसे जैसे जहाजों का स्थायित्व कम होता गया, खिलाड़ियों को उनकी मरम्मत करने की आवश्यकता होगी। यदि कोई थंडर आइलैंड के शिपयार्ड या रिपेयर यार्ड को नियंत्रित करने वाली शक्तियों का दुश्मन था, तो इस प्रतियोगिता के परिणाम उनके नौसैनिक विकास के लिए विनाशकारी झटका दे सकते हैं। थंडर द्वीप एकमात्र स्थान था जिसने मौत के सागर में मरम्मत की पेशकश की थी और इस क्षेत्र से आने जाने में परेशानी और समय लगता था। अस्थायी टेलीपोर्टेशन एरे प्राप्त करने के लिए यह असंभव था। भाग लेने वाली सभी महाशक्तियों के लिए पर्याप्त टेलीपोर्टेशन सरणियां भी नहीं थीं। अपने जैसे सभी छोटे पात्र खड़े होकर और किनारे से देख सकते थे। जैसा कि खिलाड़ियों ने चुपचाप बातचीत की, स्मारक पर पहले स्थान पर गिल्ड का नाम दिखाई दिया। चमत्कार! यह कैसा चमत्कार है? क्या युद्ध भेड़ियों ने तीन पड़ावों को भी सुरक्षित नहीं किया? यह नौ ड्रैगन सम्राट और चमत्कार की टीमों के बीच अचानक विलय के कारण होना चाहिए। मत भूलो, नौ ड्रैगन सम्राट के पक्ष ने भी एक छावनी हासिल कर ली है। इसके साथ चमत्कार तकनीकी रूप से इसके नियंत्रण में चार शिविर हैं।
स्वाभाविक रूप से यह प्रथम स्थान प्राप्त करता है। वाह, नाइन ड्रैगन सम्राट ने वास्तव में ऐसा किया है। क्या वह किसी अन्य टीम के साथ विलय करके थंडर द्वीप पर सभी अधिकार नहीं खो देंगे? इसकी मदद नहीं की जा सकती। नाइन ड्रैगन्स सम्राट ने फीनिक्स रेन के साथ लड़ाई शुरू करके अपनी कब्र खुद खोद ली। अगर उसने ऐसा नहीं किया होता तो वह आसानी से थंडर द्वीप पर अधिकार का हिस्सा प्राप्त कर सकता था। जबकि चमत्कार की सफलता से देखने वाली टीमें थोड़ी हैरान थीं, उन्होंने नौ ड्रैगन सम्राट के साथ भी सहानुभूति व्यक्त की। उन लोगों के बीच भारी अंतर था जिनके पास द्वीप पर अधिकार था और जिनके पास नहीं था। इस अधिकार के साथ यहाँ तक कि द्वीप के एक हिस्से को नियंत्रित करते हुए इन शक्तियों को थंडर द्वीप के विकास मॉडल को तय करने की अनुमति दी। साथ ही उनके पास मरम्मत यार्ड का नियंत्रण होगा। अगर नाइन ड्रैगन सम्राट ने अपने नाम के तहत एक राक्षस छावनी हासिल कर ली होती, हालाँकि उन्होंने एक बड़ा मरम्मत यार्ड प्राप्त नहीं किया होता, तो वे एक छोटा मरम्मत यार्ड प्राप्त कर सकते थे। उसे एक शक्ति से दूसरी शक्ति उधार नहीं लेनी पड़ेगी। पहले स्थान के आगमन के साथ दूसरे स्थान के गिल्ड का नाम जल्द ही आ गया। अप्रत्याशित रूप से बैटल वॉल्व्स ने दूसरा स्थान हासिल किया। यह एकमात्र अन्य गिल्ड था जिसने दो से अधिक राक्षस शिविरों पर कब्जा कर लिया था। दूसरे स्थान पर आकर बैटल वुल्व्स ने एक मीडियम शिपयार्ड पर पूरा नियंत्रण हासिल कर लिया था, एक बड़े रिपेयर यार्ड के 25 परसेंट शेयर और एक छोटे रिपेयर यार्ड का पूरा कंट्रोल हासिल कर लिया था। विभिन्न महाशक्तियों को जलन हो रही थी। लार्ज शिपयार्ड की तरह थंडर आइलैंड में केवल एक बड़ा रिपेयर यार्ड था। बड़े शिपयार्ड के अलावा पहले स्थान पर केवल बड़े रिपेयर यार्ड के शेयरों का 30 परसेंट और एक छोटा रिपेयर यार्ड प्राप्त हुआ। मुझे आश्चर्य है कि कौन सा गिल्ड तीसरे में आएगा। यह या तो पवित्र मंदिर या नौ स्वर्ग मंडप होना चाहिए। आखिरकार दोनों सुपर गिल्ड्स ने कई प्राचीन टावरों पर कब्जा कर लिया था। यहाँ तक कि तीसरे स्थान के लिए इनाम भी आश्चर्यजनक है। न केवल वे एक छोटा शिपयार्ड प्राप्त करेंगे, बल्कि वे बड़े मरम्मत यार्ड के 20 परसेंट शेयरों और एक छोटे मरम्मत यार्ड का भी आनंद लेंगे। केवल शीर्ष तीन रैंकों को साझा करने की आवश्यकता नहीं होगी। एक छोटा मरम्मत यार्ड। जबकि प्रतीक्षारत खिलाड़ियों ने स्थिति पर चर्चा की, सिस्टम ने अंत में परिणामों की गणना पूरी की और तीसरे स्थान की टीम को प्रदर्शित किया। ड्रैगन फिनिक्स मंडप। जब काले पत्थर के स्मारक ने इन तीन शब्दों को प्रदर्शित किया तो प्लाजा खामोश हो गया। नाम सुनते ही हर कोई अवाक रह गया। खिलाड़ियों ने लंबे विराम के बाद ही टिप्पणी की। क्या हो रहा है? यह ड्रैगन फिनिक्स मंडप कैसा है? सिस्टम इन परिणामों की गणना कैसे कर रहा है? यद्यपि ड्रैगन फिनिक्स मंडप ने दो पड़ाव सुरक्षित किए, इसने पवित्र मंदिर और नाइन हेवंस मंडप के रूप में लगभग उतने टावरों पर कब्जा नहीं किया। यह तीसरे स्थान पर कैसे हो सकता है? प्रणाली को अवश्य ही गलत गणना करनी चाहिए। विभिन्न महाशक्तियाँ रैंक से खुश नहीं थीं। पवित्र मंदिर और नाइन हेवंस मंडप के सदस्य विशेष रूप से परिणाम को लेकर उग्र थे। उनके दोनों संघों ने सदस्य संख्या के मामले में फीनिक्स रेन की टीम को पीछे छोड़ दिया और प्राचीन टावरों पर कब्जा कर लिया। कोई फर्क नहीं पड़ता कि उन्होंने इसे कैसे देखा, फीनिक्स रेन की टीम को तीसरा स्थान हासिल नहीं करना चाहिए था। वास्तव में अगर उनकी टीम पांचवें स्थान पर भी होती तो यह एक चमत्कार होता।
बिग सिस रेन, देखो। हमें वास्तव में तीसरा स्थान मिला है। जब उसने पत्थर के स्मारक पर अपनी रैंक देखी तो ब्लू फीनिक्स उत्साह से चिल्ला उठी। उसने दूसरी महाशक्तियों के बड़बड़ाने और विरोध के स्वरों पर कोई ध्यान नहीं दिया। जब फीनिक्स रेन ने अपनी टीम की रैंक देखी तो वह भी हैरान रह गई। उसने अथर्व की ओर देखा, उसकी आँखों में जिज्ञासा भरी हुई थी। जहाँ तक उनका सवाल है, अगर उनकी टीम इस प्रतियोगिता में पाँचवें स्थान पर रही तो उन्हें ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना चाहिए। आखिरकार भाग लेने वाली कुछ अन्य महाशक्तियों ने भी दो शिविरों पर कब्जा कर लिया था। इसके अलावा उन्होंने सिर्फ़ तीन प्राचीन मीनारों से अधिक का दावा किया था। फिर भी उनकी टीम प्रतियोगिता में तीसरे स्थान पर रही थी। यह अकल्पनीय था। एकमात्र संभावना यह थी कि जीरो विंग ने अपनी टीम की समग्र रैंक बढ़ाने के लिए कुछ किया था। हालाँकि अथर्व ने उसके जिज्ञासु रूप के जवाब में यह कहते हुए कि वह भी निश्चित नहीं था, अपने कंधों को उचका दिया। उसकी प्रतिक्रिया देखकर उसने फैसला किया कि मामला आगे बढ़ने लायक नहीं था। फिर भी फीनिक्स रेन ने अपने सहयोगी को एक आभारी रूप दिया। अब जब उसने थंडर आइलैंड प्रतियोगिता में तीसरा स्थान हासिल कर लिया था तो वह भविष्य की प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए योग्य हो गई थी। यहाँ तक कि अगर उसने छोटे शिपयार्ड और थंडर द्वीप पर एक छोटे मरम्मत यार्ड के साथ फर्मेंट के नौसैनिक समर्थन को खो दिया था तो वह एक महीने में खुद का काफी शक्तिशाली बेड़ा विकसित कर सकती थी। संघ के नेता, तुम सच में इस बारे में कुछ नहीं जानते, एक बार रोज ने चुपचाप पूछा। बेशक मुझे पता है, लेकिन मैं इस रहस्य को अभी उजागर नहीं करना चाहता, अथर्व ने हँसते हुए कहा। उन्होंने फिर समझाया, यह सच है कि सिस्टम प्रतियोगिता के रैंकों की गणना कब्जे वाले शिविरों की संख्या के आधार पर करता है, लेकिन सभी शिविर समान नहीं होते हैं। कुछ अन्य की तुलना में अधिक कठिन होते हैं। स्वाभाविक रूप से एक राक्षस शिविर जितना कठिन होता है, उतने अधिक अंक एक टीम इस पर कब्जा करके लाभ प्राप्त कर सकती है। जिस रॉक जायंट पड़ाव पर हमने कब्जा किया है, वह थंडर द्वीप पर तीन सबसे कठिन पड़ावों में से एक है। स्वाभाविक रूप से हमने अपनी प्रतिस्पर्धा से अधिक अंक अर्जित किए। वर्तमान खिलाड़ियों ने अभी तक अलग अलग कैंपों के मामले की खोज नहीं की थी, जो अलग अलग अंकों की संख्या को पुरस्कृत करते थे। अतीत में कई प्रतियोगिताओं के बाद ही खिलाड़ी इस नतीजे पर पहुँचे थे। जब एक टीम के पास सीमित शक्ति होती है, तो जो लोग इस जानकारी को जानते हैं, वे बेहतर परिणाम अर्जित कर सकते हैं। हालाँकि उनकी टीम ने कागज पर केवल दो राक्षस शिविरों पर कब्जा कर लिया था, लेकिन रॉक जायंट शिविर ने थंडर द्वीप पर किसी भी शिविर के सबसे अधिक अंक दिए। छावनी को एक दशमलव पाँच गुना और साधारण छावनी के बराबर सम्मानित किया गया। इसलिए अथर्व को आश्चर्य नहीं हुआ कि उनकी टीम प्रतियोगिता में तीसरे स्थान पर रही थी। वास्तव में ठीक यही कारण था कि उसने एक आसान लक्ष्य के बजाय रॉक जायंट शिविर को चुना था। फीनिक्स वर्षा ईर्ष्या ने नाइन ड्रैगन्स एम्परर को फटकारा जब उसने फीनिक्स रेन को एक भद्दे रूप में शूट किया। अपने तमाम प्रयासों और संसाधनों के बावजूद उन्होंने केवल एक अस्थायी टेलीपोर्टेशन स्लॉट प्राप्त किया था।
इसके विपरीत, फीनिक्स रेन ने द्वीप पर अधिकार का एक हिस्सा हासिल कर लिया था और प्रतियोगिता में तीसरे स्थान पर था। द ग्रेट पवेलियन मास्टर और पहले के तटस्थ बुज़ुर्ग निश्चित रूप से अब उन्हें अपना पूरा समर्थन देंगे। इस बीच लोनली हेवन का पेट पछतावे से मरोड़ उठा। यदि उसके पास थंडर द्वीप पर एक छोटे शिपयार्ड और मरम्मत यार्ड तक पहुँच होती तो फर्मामेंट की नौसैनिक बलों को आगे बढ़ाना और अन्य प्रथम श्रेणी के संघों को पार करना आसान होता। पवित्र मंदिर के ऊपरी सोपानों पर भारी सन्नाटा छा गया। इटरनल डेड विशेष रूप से एक गंभीर अभिव्यक्ति पहनी थी। गिल्ड लीडर बैटल वुल्व्स ने कहा है कि वे फीनिक्स रेन और जीरो विंग के साथ फिर से बातचीत करना चाहते हैं। हमें क्या करना चाहिए? शांत मेलोडी ने झिझकते हुए अपने बगल वाले मूक व्यक्ति से पूछा। प्रतियोगिता का परिणाम अप्रत्याशित था। उनकी मूल योजना बैटल वुल्व्स के साथ थंडर आइलैंड के एकमात्र बड़े रिपेयर यार्ड के आधे हिस्से का नियंत्रण साझा करना था। हालाँकि यह अब संभव नहीं था। बैटल वुल्व्स ने फीनिक्स रेन और जीरो विंग के साथ फिर से बातचीत करने की योजना बनाई है। इटरनल डेड के गंभीर चेहरे पर एक भ्रूभंग दिखाई दिया जब उसने क्विट मेलोडी के शब्द सुने। मैं समझता हूँ। बैटल वॉल्व्स को बताएँ कि हम बातचीत का काम उन पर छोड़ देंगे। अगर बैटल वुल्व्स फीनिक्स रेन और जीरो विंग की शर्तों को स्वीकार करने का फैसला करते हैं तो हम बहस नहीं करेंगे। उन्होंने जीरो विंग को उनके संघों के बीच अंतर सिखाने की उम्मीद की थी, लेकिन उन्होंने इस तरह के परिणाम की कभी उम्मीद नहीं की थी। साथ में फीनिक्स रेन और जीरो विंग ने वास्तव में पवित्र मंदिर को पीछे छोड़ दिया था। अब उनके पास खुद को नीचे करने और अथर्व के साथ फिर से बातचीत करने के अलावा कोई चारा नहीं था। समझा? शांत मेलोडी ने सिर हिलाया। इटरनल डेड के जवाब ने उसे विशेष रूप से आश्चर्यचकित नहीं किया। आखिरकार वह पिछले गिल्ड लीडर और विभिन्न बुजुर्गों के सर्वसम्मत समर्थन के साथ गिल्ड लीडर के पद पर चढ़ गया था क्योंकि उसने हमेशा गिल्ड के सर्वोत्तम हित को ध्यान में रखा था। बल्कि जीरो विंग के बारे में शांत मेलोडी उत्सुक था। वर्चुअल गेमिंग की दुनिया में बहुत कम अस्तित्व इटरनल डेड को हार मानने के लिए मजबूर करने में सक्षम थे। ऐसा लगता है कि जीरो विंग उनमें से एक बन गया था। जबकि फीनिक्स रेन और जीरो विंग की रैंक के बारे में हर कोई हैरान था, प्लाजा में पत्थर के स्मारक ने निम्नलिखित रैंकों को प्रकट करना जारी रखा। अंत में पवित्र मंदिर प्रतियोगिता में चौथे स्थान पर रहा, बड़े मरम्मत यार्ड के शेयरों का 15 परसेंट और एक छोटे शिपयार्ड के शेयरों का 50 परसेंट प्राप्त किया। नाइन हेवंस पवेलियन पाँचवें नंबर पर आया। पाँचवें स्थान पर सुपर गिल्ड ने बड़े रिपेयर यार्ड के शेयरों के अंतिम 10 परसेंट और एक छोटे शिपयार्ड के 50 परसेंट का अधिग्रहण किया। भीड़ ने छठे स्थान के बाद से शेष रैंकों पर थोड़ा ध्यान दिया और थंडर आइलैंड के बड़े मरम्मत यार्ड के किसी भी हिस्से को अर्जित नहीं किया था। वास्तव में उन्हें एक छोटे शिपयार्ड का नियंत्रण भी नहीं दिया गया था। उन्होंने केवल थंडर आइलैंड के विकास पथ और अस्थायी टेलीपोर्टेशन एरेस के लिए मतदान करने का अधिकार प्राप्त किया। इस बीच रैंकों की घोषणा के बाद थंडर द्वीप के बाहर विभिन्न नौसैनिक बलों के कानों तक खबर तेजी से पहुँची। क्या? फीनिक्स मंडप प्रतियोगिता में काला घोड़ा था और यहाँ तक कि पवित्र मंदिर और नौ स्वर्ग मंडप को भी पार कर गया। मुझे याद है कि फीनिक्स रेन ने दो राक्षस शिविरों को सुरक्षित कर लिया था। उसके पास अब चार अस्थायी टेलीपोर्टेशन सरणियाँ होनी चाहिए। चूँकि आकाश ने उसे धोखा दिया और जीरो विंग को केवल एक की आवश्यकता है, उसके पास अतिरिक्त दो टेलीपोर्टेशन सरणियाँ होनी चाहिए।
अगर हम खुद को फीनिक्स रेन के साथ जोड़ते हैं तो हमारे पास उनमें से एक को प्राप्त करने का मौका हो सकता है। भगवान का शुक्र है कि हम नौ ड्रैगन सम्राट के साथ काम करने के लिए सहमत नहीं हुए। हम फीनिक्स रेन से दोस्ती करने की कोई उम्मीद नहीं खोते। पहले और दूसरे दर्जे के विभिन्न नौसैनिक संघों ने जल्दी से फीनिक्स रेन की शेष टेलीपोर्टेशन सरणियों पर ध्यान दिया। फीनिक्स रेन के विपरीत अन्य महाशक्तियों ने पहले से ही अपने सहयोगियों के लिए अतिरिक्त अस्थायी टेलीपोर्टेशन सरणियों को आरक्षित कर दिया था। कुछ महाशक्तियाँ अपने मूल लक्ष्यों को पूरा करने और पर्याप्त टेलीपोर्टेशन एरे हासिल करने में भी विफल रहीं। दूसरी ओर फीनिक्स रेन के भागीदारों में से एक ने उसके साथ विश्वासघात किया था, इसलिए उसकी टीम के साथ सहयोग करना और एक सरणी प्राप्त करना पूरी तरह से संभव था। बिग सिस रेन अपेक्षाकृत शक्तिशाली नौसेनाओं के साथ कई बड़े संघों ने हमसे संपर्क किया है, यह बताते हुए कि वे आपके अधीन काम करने के इच्छुक हैं। हालाँकि उन्होंने बदले में एक अस्थायी टेलीपोर्टेशन सरणी का अनुरोध किया है, ब्लू फीनिक्स ने उत्साहपूर्वक घोषणा की। इसके अलावा कई महाशक्तियों ने हमें यह कहते हुए बधाई दी है कि उन्हें भविष्य में सहयोग के लिए बातचीत करने का समय मिलेगा। थंडर द्वीप पर सहयोग के संबंध में बातचीत को फिर से खोलने के लिए बैटल वॉल्व्स ने एक प्रतिनिधि भी भेजा है। हालाँकि ड्रैगन फिनिक्स पैवेलियन एक सुपर फर्स्ट्रेट गिल्ड था, फीनिक्स रेन केवल गिल्ड की शक्ति के एक छोटे से हिस्से को जुटा सकता था। इसलिए आज से पहले बहुत कम नौसैनिक बल उसके साथ सहयोग करने को तैयार थे। विभिन्न महाशक्तियों का एक ही मत था। अब हालाँकि पहले और दूसरे दर्जे के नौसैनिक गिल्ड और महाशक्तियों ने फीनिक्स रेन पर ध्यान देना शुरू किया। यहाँ तक कि बैटल वुल्व्स भी बातचीत को फिर से खोलना चाहते थे। ब्लू फीनिक्स ने इस नतीजे की कभी कल्पना भी नहीं की थी। ये अथर्व युद्ध भेड़ियों ने निमंत्रण भेजा है। इस मामले पर आपकी क्या राय है? फीनिक्स रेन ने अथर्व से धीरे से पूछा, जो उसके पास खड़ा था। वह पूरी तरह से जानती थी कि जीरो विंग ही एकमात्र कारण था जिससे उसने इस तरह के उपचार का आनंद लिया। इसके अलावा उनका संबंध एक नियोक्ता और कर्मचारी के संबंध से बहुत पहले एक साझेदारी में विकसित हो गया था। चूँकि बैटल वुल्व्स ने बातचीत को फिर से खोलने की पहल की थी, इसलिए उन्हें इस मामले पर उनकी राय लेनी पड़ी। उन्हें थोड़ा इंतजार करने दो, हम जल्दी में नहीं हैं, अथर्व ने मुस्कुराते हुए कहा। वह स्थिति से विशेष रूप से हैरान नहीं थे। इसके बजाय हमें मजबूत नौसैनिक बलों की भर्ती पर ध्यान देना चाहिए। केवल ऐसा करके ही हम अपनी समग्र शक्ति को शीघ्रता से बढ़ा सकते हैं। विभिन्न महाशक्तियों के साथ सहयोग करने से उन्हें थंडर द्वीप पर ही लाभ होगा। दूसरी ओर नौसैनिक बलों की भर्ती करके जिन्हें एक अस्थायी टेलीपोर्टेशन व्यू की आवश्यकता थी, वे अपने बैनर तले चलने वाले जहाजों को सहारा दे सकते थे। इससे थंडर पास के लिए काम करना काफी आसान हो जाएगा। लड़ाई भेड़ियों को प्रतीक्षा करने दें। जब उसने अथर्व की शांत अभिव्यक्ति देखी तो फीनिक्स रेन अवाक रह गई। बैटल वुल्व्स एक सदाशयी सुपर गिल्ड था। इस प्रतियोगिता के दौरान इसने तीन राक्षस शिविरों पर भी कब्जा कर लिया था। बैटल वुल्व्स के साथ सहयोग करने के अवसर के लिए कई बड़े गिल्ड मर जाएँगे, फिर भी अथर्व सुपर गिल्ड के प्रस्ताव को अस्वीकार करना चाहता था। हम एक बार जब हम अपने छोटे शिपयार्ड का संचालन शुरू कर देंगे तो हमें बातचीत में अधिक लाभ होगा, अथर्व ने सिर हिलाते हुए कहा। तो ठीक है।
मैं उन्हें बता दूंगा, फीनिक्स रेन ने सहमति व्यक्त की, अथर्व के तर्क में कोई दोष नहीं पाया। लोहे को गढ़ने के लिए एक मजबूत हथौड़े की जरूरत होती थी। यहां तक कि अगर वे उन शर्तों का प्रस्ताव करते हैं जिनके वे हकदार थे, तो बैटल वुल्व्स जरूरी सहमत नहीं होंगे। एक बार जब वे पर्याप्त रूप से शक्तिशाली हो गए तो बैटल वुल्व्स और सेक्रेड टेम्पल उपयुक्त परिस्थितियों की पेशकश करेंगे। क्या? उसने प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। उसने बैटल वुल्व्स से भी कहा कि वह उसके जवाब का इंतजार करे। वह क्या करने की कोशिश कर रही है? जब उसने फीनिक्स रेन के उत्तर वाली रिपोर्ट पढ़ी तो इटर्नल डेड भ्रमित हो गया। क्या उसने अपना दिमाग खो दिया है? उनकी राय में तथ्य यह है कि वह और बैटल वॉल्व्स भी बातचीत को फिर से खोलने के लिए सहमत हुए थे, अविश्वसनीय रूप से उदार थे, फिर भी फीनिक्स रेन और जीरो विंग ने प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया था। गिल्ड लीडर, हमें क्या करना चाहिए? शांत मेलोडी ने पूछा। हम इंतजार करेंगे। अगर वे हमारी तलाश में नहीं आते हैं तो हम भी उन्हें ढूंढने नहीं आएंगे। मैं यह मानने से इनकार करता हूं कि फीनिक्स रेन और जीरो विंग चुपचाप बैठेंगे और कुछ नहीं करेंगे, इटर्नल डेड ने गंभीरता से उत्तर दिया। जबकि विभिन्न शक्तियां प्रतियोगिता के बारे में बात कर रही थीं, फीनिक्स रेन और अथर्व के समूह ने थंडर द्वीप के टाउन हॉल का दौरा किया और अपने छोटे शिपयार्ड और छोटे मरम्मत यार्ड का चयन किया। उन्होंने संबंधित अस्थायी टेलीपोर्टेशन एरे के लिए अपने गिल्ड भी पंजीकृत किए। जिन संघों ने अपने टेलीपोर्टेशन सरणियों को पंजीकृत किया था, वे सदस्यों को थंडर द्वीप और उनके गिल्ड निवासों के बीच एक छोटे से शुल्क के लिए टेलीपोर्ट कर सकते थे। उन्हें जहाज से यात्रा करने में समय बर्बाद नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा, हालांकि स्मॉल शिपयार्ड और स्मॉल रिपेयर यार्ड अपने बड़े समकक्षों की तरह प्रभावी नहीं थे, लेकिन वे मौजूदा खिलाड़ियों के लिए पर्याप्त से अधिक थे। एक बार जब उन्होंने उन मुद्दों से निपटना समाप्त कर लिया, तो अथर्व ने थंडर द्वीप को छोड़कर रिटर्न स्क्रॉल का उपयोग किया। मैजिक वर्कशॉप के निर्माण से निपटने के लिए उन्हें जिस सबसे महत्वपूर्ण चीज की जरूरत थी। हालांकि मैजिक वर्कशॉप के निर्माण से गिल्ड के खजाने में सेंध लग जाएगी, इमारत जल्दी ही अपने लिए भुगतान कर देगी। इसके अलावा खेल की प्रगति के रूप में मैजिक वर्कशॉप का गिल्ड के लिए मूल्य बढ़ेगा। अब जबकि उसके पास इमारत का डिजाइन था, उसे जल्द से जल्द इसे खड़ा करना था। जबकि फीनिक्स रेन और अथर्व ने आवश्यक प्रक्रियाओं को पूरा कर लिया था, नाइन ड्रैगन्स एम्परर ने थोड़ी दूरी से देखा था, दो खिलाड़ियों पर खंजर चमक रहा था। अथर्व के समूह के टाउन हॉल से चले जाने के बाद नौ ड्रैगन सम्राट ने अपना मुंह खोला और पूछा, मार्शल, क्या आपने अभी तक बीस्ट सम्राट से संपर्क किया है? निश्चिंत रहें पवेलियन मास्टर, बीस्ट एम्परर ने गारंटी दी है कि जीरो विंग को जल्द ही गॉड्स डोमेन से हटा दिया जाएगा, मार्शल ड्रैगन ने कहा। अच्छा, एक बार उनके लोग तैयार हो जाएं तो हम कार्रवाई करेंगे। मैं अब जीरो विंग को जीवित देखने के लिए खड़ा नहीं हो सकता, नाइन ड्रैगन्स एम्परर ने फुफकारा, उसकी आंखों में एक ठंडी चमक चमक रही थी। इस बीच व्हाइट रिवर सिटी लौटने के बाद जैसे ही अथर्व ने कैंडल लाइट ट्रेडिंग फर्म के लिए अपना रास्ता बनाया, एक सिस्टम नोटिफिकेशन की आवाज उसके कानों तक पहुंची। सिस्टम, बधाई हो, विच हिल में आपके शहर का निर्माण पूरा हो गया है। कृपया तीन दिनों के भीतर निर्माण की जांच करें और पुष्टि करें। यदि आप ऐसा करने में विफल रहते हैं तो निर्मित शहर को छोड़ दिया जाएगा।